हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? मैं सौरभ दुबे आपका स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं बिल्कुल बढ़िया होंगे। बच्चों, लास्ट क्लास में हमने प्रैक्टिकल ज्योमेट्री बहुत बेहतरीन तरीके से कंप्लीट किया था। आज की क्लास में हम करने वाले हैं बच्चों Ratio and Proportion. बहुत ही मजेदार चैप्टर है ये और बहुत मजा आएगा करने में भी, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा बच्चों। ये चैप्टर इसलिए भी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपका क्योंकि जितने भी कंपटीशन एग्जाम्स होते हैं, चाहे अभी इसी लेवल पर जैसे आप Class 6 में हो तो आपके भी कंपटीशन एग्जाम्स होते हैं, लाइक कोई भी ले लो, सैनिक स्कूल ले लो और दूसरा आप ओलंपियाड ले लो, ऐसे जितने भी आपके लेवल पर, या जब आप बहुत बड़े हो जाओगे मतलब ट्वेल्थ क्लास पास कर लोगे, उसके बाद आप ग्रेजुएशन कर लोगे, मतलब पढ़ाई लिखाई के बाद अगर आप किसी प्राइवेट जॉब में या किसी गवर्नमेंट मतलब सरकारी नौकरी में भी जाते हो, वहां भी आपका एग्जाम होता है। ये चैप्टर वहां के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं बच्चों, हमेशा बनते हैं। तो ये चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है और यहाँ से हम बहुत कुछ सीखने वाले हैं। तो जल्दी से Maths की बुक, कॉपी, पेन हमेशा की तरह ओपन करके हो जाइए तैयार और स्टार्ट करने वाले हैं हम आज का अपना ये वाला चैप्टर। जब तक आप ये काम कर रहे हो बच्चों, तब तक कुछ बातें कर लेते हैं। तो मैं अपने बारे में कुछ बता देता हूं बच्चों को। बच्चों, मेरा नाम सौरभ दुबे है और मैं आपका Maths ट्यूटर हूं। साथ साथ में मैं साइंस और कंपटीशन एग्जाम्स की भी तैयारी करवाता हूं। कुछ मेरी एजुकेशन एंड क्वालिफिकेशंस एंड एक्सपीरियंसेस हैं बच्चों, जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और बाकी मेरे बारे में धीरे धीरे बच्चे जानते ही रहते हैं पूरी क्लास में ही, तो बाकी की बातें क्लास में करेंगे हम। और बच्चों, अभी तक अगर आपने इस टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें, अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर करें, क्योंकि ये चैनल जो है बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि बच्चों यहाँ पर आपकी क्लास से रिलेटेड सारी चीजें एक ही चैनल पर एक ही जगह प्रोवाइड की जाती हैं। तो इस चैनल को आप और अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करें और दोनों ही ज्वाइन करें। ठीक है बच्चों, तो अब तक I hope आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर हो चुके होंगे क्लास स्टार्ट करने के लिए, एक नया चैप्टर स्टार्ट करने के लिए बच्चों, Ratio and Proportion. तो आइए स्टार्ट करते हैं Ratio and Proportion. ये है चैप्टर 12 और हम बात कर रहे हैं Ratio and Proportion की। थोड़ा सा देख लेते हैं रेशियो का मतलब क्या होता है और Proportion का मतलब क्या होता है। आइए सीखते हैं। पहले हम रेशियो की ही बात करेंगे, Proportion की बात बाद में करेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं बच्चों रेशियो की, कि रेशियो क्या होता है, इसका मतलब क्या होता है। क्या आपने कभी पहले सुना है रेशियो के बारे में? रेशियो के बारे में, रेशियो जो है ना, ये किसका जुड़वा भाई है बच्चों? फ्रैक्शन का। मतलब कुछ ना कुछ फ्रैक्शन के जैसा ही है ये चैप्टर। अगर आपको फ्रैक्शन की चीजें, फ्रैक्शन में क्या क्या पढ़ा है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन और फ्रैक्शंस को कंपेयर करना, मतलब कौन छोटा है कौन बड़ा है, अगर ये सारी चीजें आपको आती हैं ना, तो ये चैप्टर तो आधा आपको पहले से ही आता है, और नहीं आती तो भी कोई बात नहीं बच्चों, यहां पर हम सीखेंगे ये सारी ही सारी चीजें। तो मैं बता रहा था Ratio के बारे में बच्चों। जैसे मान लो आपके घर में टोटल कितने लोग हैं, आपके कितने भाई बहन हो, आप टोटल तीन भाई बहन हो, ठीक है। एक ये आप हो गए मुस्कुराते हुए, ये आपकी सिस्टर हो गई बच्चों, ठीक है। अपनी सिस्टर को मत दिखाना, मुझे सुनाएगी नहीं तो बोलेगी ऐसे कैसे मेरे बाल वाल बिखेर के बना दी हो मेरी गंदी सी फोटो, है ना। ये देखो, ये आप हो गए, ये गुड़िया हो गई, और ये आपके छोटे भाई या बड़े भाई हो गए, मतलब आप लोग तीन लोग हो, ठीक है। नहीं भी हो तो मान लो, Maths में मानना पड़ता है, है ना। तो ये तीन लोग, अच्छा आपके भी बाल बना दूं। आप लोग घर में बच्चों तीन लोग हो, और मम्मी जो है वो कुछ पैसे रखी हैं। कितने रुपए हैं मम्मी के पास? मान लो मम्मी के पास हैं, मम्मी के पास पैसे तो बहुत हैं, लेकिन अभी आपको देने के लिए मम्मी के पास हैं बीस रुपए। अब मम्मी तीनों में बराबर बराबर नहीं बांट रही हैं। मम्मी बोल रही है गुड़िया को मैं ज्यादा पैसे दूंगी, इसको दे दी दस रुपए। गुड़िया को कितने पैसे मिल गए बच्चों? दस रुपए। आप लोगों को बोल दी ये लो पांच रुपए तुम रख लो, पांच रुपए तुम रख लो, हो गए ना बीस रुपए, ट्वेंटी रुपीज हो गए, five plus ten plus five, ऐसे बांट दी मम्मी। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि आपको पैसे किस Ratio में मिले हैं, ये तो पैसे हो गए ना कि हमें ये बोल रहा है कि मुझे तो पांच रुपए मिले हैं, गुड़िया बोल रही मुझे दस रुपए मिले हैं, ये बोल रहे हैं कि मुझे भी पांच रुपए मिले हैं, लेकिन अगर मैं पूछ लूं कि आप तीनों को कितने कितने Ratio में मम्मी ने पैसे दिए, तो अगर नहीं आता तो ऐसे मुंह लटका के खड़े हो जाओगे। आइए सीखते हैं। ये देखो, पहले इसको फाइव, इसको टेन और इसको फाइव, इसको Ratio का साइन बोलते हैं बच्चों। अब क्या कोई ऐसा नंबर है जो इन तीनों को काट रहा हो? ऐसा कोई नंबर है जिसकी टेबल में ये तीनों के तीनों आ रहे हो? फाइव, फाइव की टेबल में तीनों आते हैं, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव। मतलब आप तीनों में मम्मी ने जो पैसे बांटे हैं बच्चों, one is to two is to one मिला है। मतलब जितना आपको और आपके भाई को मिला है पैसा, उसका दो गुना पैसा कौन? गुड़िया को मिला है। क्यों मिला है? क्योंकि रक्षाबंधन का त्योहार है और इसको राखी भी खरीदनी है, आपके लिए मिठाई भी खरीदनी है, और आपको इतना क्यों मिला? इसी को देने के लिए। तो सारे पैसे किसके पास जा रहे हैं? गुड़िया के पास जा रहे हैं। आ रही बात समझ में? तो ये Ratio है बच्चों, इसके बारे में आइए चर्चा करते हैं और क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। आज ये पूरी एक्सरसाइज हम करने वाले हैं, अराउंड फिफ्टीन सिक्सटीन क्वेश्चंस होंगे इसमें। तो थोड़ा बहुत आप लोग समझ पाए होंगे कि Ratio का मतलब क्या होता है, है ना।
बहुत कुछ चीजें इसमें सीखने को आपको मिलने वाली हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। There are 20 girls and 15 boys in a class. कितने गर्ल्स हैं बच्चों? ये क्लास है, ये एक क्लास है, क्लास में 20 गर्ल्स हैं और कितने बॉयज हैं बच्चों? 15 बॉयज हैं। क्वेश्चन नंबर ए में आपसे क्या पूछ रहा है? What is the ratio of the number of girls to the number of boys. पहले किसकी बात की गई है? नंबर ऑफ गर्ल्स। तो पहले आप फ्रैक्शन निकालो, यहां लिखो नंबर ऑफ गर्ल्स, क्योंकि पहले नंबर ऑफ गर्ल्स की बात की गई है तो हम लिखेंगे नंबर ऑफ गर्ल्स। उसके बाद में लिखा है बच्चों नंबर ऑफ बॉयज। इस टू को पकड़ लिया करो, टी ओ टू को, जो पहले लिखा है वो ऊपर रहेगा, जो बाद में लिखा है वो नीचे रहेगा बच्चों। तो यहां मैंने लिख दिया नंबर ऑफ बॉयज। अच्छा, नंबर ऑफ गर्ल्स कितनी है बच्चों? 20, तो इसके सामने 20, और नंबर ऑफ बॉयज कितने हैं बच्चों? 15, तो इसके सामने कितना आ गया? 15। क्लियर है? ये बहुत ही सिंपल है। अब हम क्या करेंगे, कौन सी टेबल में ये दोनों नंबर्स आते हैं? 5 की टेबल में 5 4 जा 20 और 5 3 जा 15। तो फ्रैक्शन में अगर हमने देखा तो कितना आ गया बच्चों? 4 अपॉन थ्री, और इसी को अगर हम रेशियो में लिखेंगे तो कितना हो जाएगा? Four is to three. Simple सी बात है, जो ऊपर है पहले लिख दो, जो नीचे है बाद में लिख दो, बीच में इस टू का या Proportion का साइन लगा दो। फोर Ratio थ्री, इसको क्या पढ़ सकते हो आप? फोर इज टू थ्री या फोर Ratio थ्री, ऐसे इसको रीड करते हैं, फोर Ratio थ्री। तो आंसर समझ में आ गया। पहले पार्ट का बहुत आसान था, कैसे किया? नंबर ऑफ गर्ल्स से नंबर ऑफ बॉयज पूछ रहा था, नंबर ऑफ गर्ल्स लिख लिया, नंबर ऑफ बॉयज लिख लिया, जो पहले लिखा है वहां पर उसको ऊपर, जो बाद में लिखा है बच्चों उसको नीचे लिखेंगे। नंबर ऑफ गर्ल्स 20 थी तो इसके सामने 20, नंबर ऑफ बॉयज जो है 15 है तो इसके सामने 15 लिख दिया। 5 की टेबल में ये दोनों नंबर्स आ रहे हैं, 5 की टेबल से इसको कट करेंगे, 5 4 जा 20, 5 3 जा 15, 4 अपॉन थ्री आ चुका है बच्चों। और इसको रेशियो में लिखने का तरीका क्या है कि जो ऊपर है उसको पहले लिख दो, ये जो डिवाइड का साइन लग रहा है इसकी जगह पर रेशियो का साइन लगाओ और जो नीचे उसको नीचे लिख दो। ये हमारा आंसर आ चुका है फर्स्ट पार्ट का 4 Ratio थ्री। क्लियर है ये? सेकंड पार्ट देखते हैं बच्चों, सेकंड पार्ट में क्या बोल रहा है। सेकंड पार्ट, ये तो फर्स्ट पार्ट हो गया, कितना आ गया बच्चों? 4 Ratio थ्री। ठीक है, मतलब अगर 4 लड़कियां होंगी तो 3 लड़के होंगे, दोनों में 2 से मल्टीप्लाई करके देखो, 4 2 जा 8, 3 2 जा 6। अगर 8 लड़कियां होंगी तो लड़के कितने हो जाएंगे बच्चों? 6 हो जाएंगे। दोनों में 3 से मल्टीप्लाई करके देखो, 4 3 जा 12, 3 3 जा 9। अगर 12 गर्ल्स होंगी तो नंबर ऑफ बॉयज कितने हो जाएंगे बच्चों? 9। आ रही बात समझ में? ये रेशियो समझोगे धीरे धीरे, ये निकालना आ गया ना आपको। अब देखते हैं इसका बी पार्ट। बी पार्ट बच्चों क्या है, आइए देखते हैं B part. What is the ratio of number of girls to the number of students. Number of student क्या होते हैं? एक क्लास है आपकी, आपके क्लास में मान लो, आपके क्लास में मान लो बच्चों 20 लड़कियां हैं और 15 लड़के हैं, 20 गर्ल्स हैं और 15 बॉयज हैं। तो आपकी क्लास में टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हो चुके हैं, कितने हो गए आपकी क्लास में, पूरी क्लास में आपके टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट। तो सारे बच्चों को काउंट कर लो, चाहे वो लड़की हो चाहे वो लड़का हो, क्योंकि स्टूडेंट्स में बच्चों हर एक जेंडर आ जाता है, चाहे वो गर्ल हो चाहे वो बॉय हो। क्लियर है? तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट मुझे बता सकते हैं आप कितने हैं? टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हो जाएंगे बच्चों, कितने टोटल हैं? 20 गर्ल्स हो गई प्लस 15 बॉयज हो गए, तो टोटल कुल मिला के कितने बच्चे हैं? तो ये 35 बच्चे हैं। हमसे पूछा क्या गया है? रेशियो ऑफ द, ये 2 को पकड़ लिया, पहले क्या लिखा है बच्चों? नंबर ऑफ गर्ल्स, तो हमने लिख दिया यहां पर number of girls divided by, बाद में क्या लिखा है? टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, तो क्या लिख देंगे यहां पर? Total number of students, total number of students. मेरी बात ध्यान से आप समझिए, नंबर ऑफ गर्ल्स कितनी है बच्चों? नंबर ऑफ गर्ल्स को देखो कहां पर है, नंबर ऑफ गर्ल्स 20 गर्ल्स, तो नंबर ऑफ गर्ल्स के सामने कितना लिख देंगे? 20 divided by total number of students. Total number of students 20 plus 15 that is 35, तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की जगह पर कितना आ जाएगा बच्चों? 35। इतनी बात आप क्लियर कर चुके होंगे, समझ चुके होंगे, इसमें कुछ भी टिपिकल नहीं है, बहुत ही आसान है। कौन सा ऐसा टेबल है जिसमें 20 भी आ रहा हो और 35 भी आ रहा हो? वो 5 की टेबल है बच्चों, ठीक है ना। चैप्टर 3 में, चैप्टर 3 मतलब प्लेइंग विथ नंबर्स में आपको समझाया गया है डिविजिबिलिटी रूल। डिविजिबिलिटी रूल में आपको सिखाया गया था कि जिस नंबर के लास्ट में 0 या 5 आता है, क्या क्या बताया बच्चों मैंने? 0 आ रहा हो नंबर के लास्ट में या 5 आ रहा हो, वो नंबर जरूर किसकी टेबल में आएगा? 5 की टेबल में। तो इसको ध्यान से देखो, 20 और 35 को, यहां पर 20 के लास्ट में 0, 35 के लास्ट में 5, मतलब ये नंबर जो है वो 5 की टेबल में जरूर आएगा। तो 5 4 जा 20 एंड 5 7 जा 35, 4 अपॉन 7, तो रेशियो कितना आ गया बच्चों यहां का? 4 रेशियो 4 रेशियो 7। ये पहला क्वेश्चन हमने बहुत ही शानदार तरीके से किया है, आपको डाउट नहीं होना चाहिए इसमें। फिर भी अगर इतना भी डाउट हो आपको, थोड़ा भी डाउट हो इस क्वेश्चन में, तो आप व्हाट्सएप के माध्यम से, टेलीग्राम के माध्यम से, जहां भी आप हो, अपनी बात बस मेरी तक पहुंचा दो, वो डाउट आपका सॉल्व कराया जाएगा, ठीक है। लेकिन डाउट इसमें आएगा ही नहीं आपको, इसमें क्या ही डाउट आएगा, बिल्कुल बेसिक है ये, ठीक है बच्चों। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो तो मैं साइड हो जाता हूं, जल्दी से ले लो आप। और अब हम देखते हैं अपना क्वेश्चन नंबर 2।
तो ये रहा question number two. Question number two को ध्यान से देखिए, आइए पढ़ते हैं। अरे इसमें तो क्रिकेट खेल रहे हैं बच्चे, मेरा भी मन कर रहा है यहाँ से बॉलिंग करने का, है ना, लेकिन ये बहुत बढ़िया बैट्समैन लग रहा है। अगर मैं बॉलिंग करूंगा तो ये छक्का मार देगा, इसलिए मैं पढ़ाऊंगा, पढ़ा के इसको आउट करता हूं। देखो कैसे, क्या बोल रहा है बच्चों, out of thirty students, total number of students कितने हैं, total thirty students, out of thirty students, ऊपर से लिखते हैं, स्पेस बाद में कम नहीं पड़े, इसको ढक दो। अब इसकी बैटिंग करेगा यहाँ, पढ़ाई पढ़ाई चल रही है, क्रिकेट खेलेगा यहाँ पर, बदमाश बच्चा है ना। आप लोग तो पढ़ाई कर रहे हो ना, इसकी तरह क्रिकेट तो नहीं खेल रहे हो। ठीक है बच्चों, तो बोल रहा है थर्टी स्टूडेंट्स हैं हमारे पास, सिक्स इसमें से थर्टी में से टोटल मान लो आप थर्टी फ्रेंड हो, आपकी क्लास में टोटल कितने बच्चे हैं, थर्टी बच्चे हैं, उसमें से छह बच्चे ऐसे हैं, सिक्स स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनको क्या खेलने में मजा आता है बच्चों, फुटबॉल। फुटबॉल बहुत बढ़िया गेम है, तो ये मैंने लिख दिया फुटबॉल। फुटबॉल कितने बच्चे खेल रहे हैं, सिक्स। ठीक, आगे देखते हैं, ट्वेल्व लाइक क्रिकेट। अच्छा, क्रिकेट खेलने में भी मजा आता है, आपको आता है या नहीं कमेंट में लिख के बताना मुझे कि आपका फेवरेट गेम कौन सा है। ट्वेल्व बच्चे, ट्वेल्व स्टूडेंट्स जो हैं वो क्रिकेट को लाइक कर रहे हैं, सिक्स स्टूडेंट्स जो हैं बच्चों वो फुटबॉल खेलना पसंद करते हैं, एंड रिमेनिंग लाइक टेनिस, मतलब और जितने बच्चे बच रहे हैं वो टेनिस खेलना पसंद करते हैं। टोटल आपकी क्लास में थर्टी बच्चे हैं, उसमें से ट्वेल्व क्रिकेट, सिक्स फुटबॉल, तो कितने बच्चे बच गए? इन दोनों को ऐड करके देखो, ट्वेल्व प्लस सिक्स बच्चों कितना, एटीन, मतलब एटीन बच्चे ऐसे हैं जो फुटबॉल या तो क्रिकेट खेल रहे हैं। मेरी बात समझ रहे हैं आप? टोटल तीस बच्चे हैं, टोटल थर्टी बच्चे हैं, थर्टी बच्चों में से ट्वेल्व प्लस सिक्स मतलब कि एटीन, एटीन ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो फुटबॉल खेल रहे होंगे या तो क्रिकेट खेल रहे होंगे। कितने बच्चे बच गए? टोटल कितने थे? थर्टी, ट्वेल्व प्लस सिक्स एटीन तो यहां पर बिजी हो गए किसमें बच्चों, फुटबॉल में या तो क्रिकेट में। तो टेनिस कौन खेलेगा? जो बच रहे हैं बच्चे, कितने बच्चे बच गए? बारह। तो ट्वेल्व बच्चे क्या खेल रहे होंगे? टेनिस। ये बात क्लियर है आपको कि रिमेनिंग स्टूडेंट्स टेनिस। अब सबको ऐड करोगे तो कितना आएगा? Twelve plus twelve twenty four, twenty four plus six thirty. Clear है? तो वही बोल रहा था कि जितने बच्चे बच गए, जो ट्वेल्व बच्चे बचे थे क्लास में, है ना, उनको क्या अच्छा लग रहा है खेलना? टेनिस। यहां तक क्लियर होगा आपको। और यहां तक अगर आपको क्लियर है तो ये क्वेश्चन में कुछ बचा ही नहीं, ये क्वेश्चन ही क्लियर हो गया आपको। बहुत बढ़िया। आओ देखते हैं कैसे। Find the ratio of question number A. क्या पूछ रहा है इसमें? नंबर ऑफ स्टूडेंट्स, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ऊपर लिखेंगे, number of students to number of student liking football to, यहां पूरा लिखना पड़ेगा बच्चों, लाइकिंग फुटबॉल।
ये ऊपर हो गया, टू के पहले वाला ऊपर हो गया, टू के बाद में क्या लिखा है, the number of students liking tennis, number of students liking tennis. ये आप पूरा लिखना, ऐसे ऐसे आप मत करना, आप पूरा लिखना है ना। तो मुझे बताओ फुटबॉल कितने बच्चे खेल रहे हैं, सिक्स, तो इसकी जगह पर लिख दिया सिक्स। नीचे क्या है, टेनिस, टेनिस कितने बच्चे खेल रहे हैं, ट्वेल्व, इसकी जगह पर लिख दिया ट्वेल्व, सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा twelve, answer is one ratio two. One ऊपर वाला पहले, नीचे वाला बाद में, वन Ratio टू। क्लियर है? बहुत आसान है ना, खुद से करके देखो, जब खुद से आ जाए ना, बिना यहां पर देखे, क्लास खत्म होने के बाद आप क्या करो, खुद करो ये सारे क्वेश्चंस, और अगर खुद हो जाए तब मानो कि आसान है, ठीक है ना, तब मानो कि आपको समझ में आ चुका है, यहां तो समझ में आ जाएगा, लेकिन खुद से बच्चों बिना किसी की हेल्प लिए खुद से करना, जब आप खुद से करना सीख जाओगे ना तब मजा आएगा। तो आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, इसका बी पार्ट। बी पार्ट में क्या बोल रहा है बच्चों, number of students liking cricket, number of, अब क्रिकेट की बात कर रहा है तो वो लिख लेते हैं, students liking cricket divided by, किससे पूछ रहा है, टू के बाद क्या लिखा हुआ है बच्चों, total number of students, total number of students, यही पूछ रहा है ना, वही लिख दिया मैंने। क्रिकेट पहले लिखा है, पहले ऊपर क्रिकेट लिख दिया, टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट नीचे लिखा है, बाद में लिख दिया। क्लियर? अब एक बात बताओ मुझे, number of student liking cricket, cricket पसंद करने वाले कितने बच्चे हैं हमारे पास जिनको क्रिकेट खेलने में मजा आ रहा है? तो आइए देखते हैं, ये ट्वेल्व बच्चे हैं तो इसकी जगह पर ट्वेल्व लिख दिया। क्लियर है इतनी बात? नीचे क्या बोल रहा है, total number of students, total number of student बच्चों कितने हैं, थर्टी हैं, तो यहाँ नीचे थर्टी लिख दिया। कौन सी टेबल में ये दोनों आते हैं, सिक्स की टेबल आपको आती ही होगी, सिक्स क्लास में हो तो सिक्स की टेबल ना आए तो बहुत बुरी बात हो जाएगी, मजा नहीं आएगा फिर, है ना। तो सिक्स टू जा ट्वेल्व और सिक्स फाइव जा थर्टी, बच्चों आंसर कितना आ गया, टू Ratio फाइव। ऊपर टू तो पहले टू, नीचे फाइव तो बाद में फाइव लिख दिया, two ratio five is the correct answer. बहुत ही बेहतरीन, बहुत अच्छा। ये क्वेश्चंस एग्जाम में भी आते हैं तीन नंबर में, मतलब इतना करके हमें थ्री मार्क्स मिल जाएंगे। बहुत आसान है बच्चों, और करोगे तो बहुत मजा आएगा। ये चैप्टर आपको क्लास सेवेंथ में भी करने को मिलेगा, क्लास सेवन में भी सेम चैप्टर। मतलब कहने का है कि क्लास सिक्स में ही इतनी बेहतरीन तरीके से पढ़ लेंगे कि क्लास सेवन में ये चैप्टर हमें परेशान ना कर पाए, है ना। हम इसको परेशान कर दें कि कोई भी क्वेश्चन हो Ratio and Proportion का, हम उसको करके ही रहेंगे, कुछ भी हो जाए। आओ अगला अपना क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, question number three. Question number three is see the figure and find the ratio of. ये कुछ फिगर बना दिया है बच्चों और इसमें आपसे Ratio पूछ रहा है। क्या आप किसी भी चीज को फ्रैक्शन में लिखना जानते हैं?
फ्रैक्शन में लिखना। आइए मैं सिखाता हूं, नहीं जानते हैं और जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, फिर भी सारे बच्चे यहां पर ध्यान देंगे थोड़ी देर के लिए। मैं सिखा रहा हूं कि किसी भी चीज को फ्रैक्शन में कैसे लिखते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, अच्छा फ्रैक्शन में लिखने का रूल क्या है, हमेशा टोटल, जो टोटल चीजें होंगी नीचे आएंगी और जिसकी हम बात कर रहे होंगे वो ऊपर आएंगी। क्या बताया मैंने? चलो एग्जाम्पल के साथ देखते हैं, ज्यादा मजा आएगा। अब मेरी बात सुनिए ध्यान से। जैसे आपके घर में, चलो घर घर वर छोड़ो अभी, अभी घर को थोड़ी देर भूल जाओ। कौन सा एग्जाम्पल दूं आपको, चलो आ, मैं बात करता हूं फ्रेंड्स की, है ना। फ्रेंड हैं आपके, बहुत सारे फ्रेंड होंगे। मान लो आपके कितने फ्रेंड हैं टोटल, फोर्टी फ्रेंड। इतने ज्यादा फ्रेंड मत बनाना, है ना, नहीं तो पढ़ाई वढ़ाई नहीं हो पाएगी। फोर्टी फ्रेंड्स तो बहुत ज्यादा हो जाएंगे, फोर्टी फ्रेंड्स हमें नहीं बनाने हैं। फॉर एग्जाम्पल चालीस फ्रेंड हैं आपके, फोर्टी फ्रेंड्स हैं। फोर्टी फ्रेंड्स में बच्चों, फोर्टी फ्रेंड्स में, अच्छा ये अलग अलग कंट्री के फ्रेंड हैं। फाइव, फाइव नहीं, ट्वेंटी जो है इंडियन है, इंडिया से हैं, ठीक है। फोर्टी फ्रेंड में आपके बाहर के भी फ्रेंड हैं, और एट फ्रेंड जो हैं वो ऑस्ट्रेलिया से हैं बच्चों, ऑस्ट्रेलिया से हैं। देख रहे हो आपकी आपकी पहुंच कहां कहां तक है, ऑस्ट्रेलिया तक। यूएसए से आपके फ्रेंड बनाता हूं, चलो यहां से ले लेते हैं, क्या नाम है, कहीं से ले लो, कनाडा से ले लो, अपने बगल से, है ना। कनाडा से आपके ट्वेल्व फ्रेंड। तो ये आपके कुल मिला के फोर्टी फ्रेंड्स हैं, कहां कहां से हैं आप देख लो। अगर मैं बताऊं कि फ्रैक्शन निकालो इंडिया वाले फ्रेंड्स का, फ्रैक्शन निकालो इंडिया वाले फ्रेंड्स का, तो इंडिया में आपके कितने फ्रेंड हैं उसका फ्रैक्शन निकाल के बताओ मुझे। कैसे निकालोगे, ध्यान से सुनो। टोटल हमेशा नीचे आएगा बच्चों, मतलब टोटल फ्रेंड आपके जितने हैं वो नीचे आ गए हैं। टोटल चीजें हमेशा नीचे आएंगी डिनोमिनेटर में। अब न्यूमरेटर में क्या आएगा, जिसकी हम बात कर रहे हैं। हम बात कौन से फ्रेंड की कर रहे हैं आपकी, इंडिया वाले फ्रेंड की। तो इंडिया में कितने फ्रेंड हैं आपके, ट्वेंटी, तो यहां पर ऊपर आ जाएगा ट्वेंटी। इनको काटोगे पीटोगे तो कितना आ जाएगा, वन अपॉइंट टू, क्योंकि ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू जा फोर्टी। ये फ्रैक्शन निकाल दिया। आपसे Ratio पूछता तो फ्रैक्शन को Ratio में बदलना तो दुनिया का सबसे आसान काम है। कैसे, वन इज टू टू, बात खत्म। Ratio भी सीख लिया हमने, फ्रैक्शन भी सीख लिया। आइए हम देखते हैं कि कनाडा के फ्रेंड्स का Ratio क्या होगा। तो कनाडा में बच्चों आपके ट्वेल्व फ्रेंड हैं और नीचे आएगा टोटल, टोटल हमारे फोर्टी फ्रेंड्स हैं। कौन सी टेबल में ट्वेल्व और फोर्टी दोनों आता है, फोर की टेबल में बच्चों फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर टेन जा फोर्टी। तो यहां से आंसर जो निकल के आ रहा है थ्री Ratio टेन आ रहा है। समझ पा रहे हैं आप, फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना आपको आना चाहिए। अच्छा एक और एग्जांपल देता हूं फ्रैक्शन में ही कन्वर्ट करने का।
समझो इसको, ये बेसिक चीजें जो बता रहा हूं ना, ये समझ गए तो क्वेश्चन तो बिल्कुल ऐसे चुटकी बजा के हो जाएगा। आइए देखते हैं एक और एग्जाम्पल। एक आपके पास सर्कल है बच्चों, और इसमें कितने पिज्जा खाते हो? पिज्जा, ये इसकी स्लाइसेज हैं, कितनी स्लाइसेज हैं बच्चों? वन बच्चों one two three four five six seven, एक और बना लो, एट, एट स्लाइसेज हैं इसमें, है ना, सब बराबर हैं। अगर आपको छोटा बड़ा दिख रहा है तो मान लो ना, Maths है, मानना तो पड़ेगा, मान लो सारे स्लाइसेज बराबर हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनिए, अच्छा बढ़िया से बना देता हूं, बराबर ही बना देता हूं, मानने की कोई जरूरत ही ना पड़े। ये देखो, क्योंकि किसी को ज्यादा और कम ना मिले, है ना, सबको बराबर बराबर बटना चाहिए। अब देखो बराबर कर दिया मैंने, कितने हैं ये? एट। एट में से बच्चों ध्यान से मेरी बात सुनिए, कुछ का कलर ग्रीन है, कुछ का कलर क्या है? ग्रीन है, ऐसा। कुछ का कलर जो है बच्चों वो क्या है? येलो है, जैसे ये सब येलो येलो है, और जो बचे हैं वो व्हाइट कलर के हैं जो आपको दिख रहे हैं। यहाँ पे थ्री कलर्स का यूज किया है मैंने, green, yellow and white colour. तो अगर मैं पूछ रहा हूं येलो वाले का फ्रैक्शन निकालो, किसका? येलो वाले का, तो टोटल कितने पार्ट हैं? टोटल पार्ट्स एट, तो एट नीचे आ गया। येलो वाला कितना पार्ट है? वन टू थ्री, तो थ्री ऊपर आ गया, है ना आसान यही। अच्छा इसका Ratio पूछ रहे तो कितना हो जाएगा? Three is to eight. Sir यहाँ पे क्यों नहीं काटा, हर जगह तो कट कर रहे थे, सिंपलेस्ट फॉर्म में आप कन्वर्ट कर रहे थे, यहां पर क्यों नहीं किया? क्योंकि बच्चों ये दोनों जो है को प्राइम नंबर्स हैं। को प्राइम नंबर्स क्या होते हैं? जो किसी की टेबल में एक साथ नहीं आते हैं। जैसे थ्री और एट क्या किसी भी टेबल में एक साथ आता है वन को छोड़ के? नहीं आता ना, तो ये को प्राइम्स नंबर है, ये कटेंगे नहीं। तो इसका आंसर डायरेक्टली क्या हो जाएगा? Three ratio eight. अगर मैं आपसे ग्रीन वाले का पूछता तो क्या होता? किसका बच्चों? ग्रीन वाले का। तो यहां पर हो जाता टोटल तो एट है, टोटल पार्ट्स कितने हैं? एट, और ग्रीन पार्ट कितना है? टू। वन टू वन जा टू, टू फोर जा एट, तो वन Ratio फोर। व्हाइट वाले का क्या होगा ये आप कमेंट बॉक्स में करके बताओगे मुझे, मैं उसको चेक करूंगा। क्लियर है बात? व्हाइट वाले का आप बताओगे, बहुत आसान है, बहुत सारे बच्चे तो अभी बताने लगे हैं, ठीक है ना। तो ये समझ गए होंगे आप कि किसी भी चीज को फ्रैक्शन में कैसे बदलना है, और फ्रैक्शन में बदलना आता है तो Ratio में बदलना दुनिया का सबसे आसान काम हो जाएगा। जैसे फ्रैक्शन में बदल दिया वन अपॉन फोर, तो बस इसी को वन Ratio फोर लिख दिया, बात खत्म। क्लियर है? कर लेंगे हम। चलिए आते हैं क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, क्वेश्चन में क्या करना है, है ना। ये तो हमने बहुत सारे एग्जाम्पल ले लिए और बहुत मजा भी आया एग्जाम्पल में करके, है ना। अब क्वेश्चन में देखते हैं, यहां पर बोल रहा है बच्चों number of triangles, number of triangles to the number of circles. किसका किसका Ratio पूछ रहा है ऊपर, अच्छा बोल रहा है ये एक रेक्टेंगल बना हुआ है बच्चों, ये क्या है, एक रेक्टेंगल बना हुआ है, ये एक रेक्टेंगल बना हुआ है, इसके अंदर बहुत सारे फिगर्स हैं, इसके अंदर बहुत सारे फिगर हैं। इन फिगर्स में सबसे पहला जो Ratio पूछ रहा है बच्चों ए पार्ट में, number of triangles to the number of circles, number of circle. जल्दी काउंट करो, जल्दी काउंट करके बता दो कि कितने ट्रायंगल आपको दिख रहे हैं। वन ट्रायंगल पता है ना क्या होते हैं, a closed figure which have three sides, ठीक है, मतलब a polygon having three sides is known as triangle. ये एक पॉलीगन है, इसके पास थ्री साइड्स हैं, तो ये क्या हो गया बच्चों, ट्रायंगल हो गया। वन टू थ्री, तो थ्री ट्रायंगल हैं, ट्रायंगल की जगह पर थ्री लिख दिया। कितने सर्कल हैं बच्चों, सर्कल तो आपको पता ही है, वन एंड टू, तो इसका फ्रैक्शन थ्री अपॉन टू आ गया। अच्छा यहाँ पे टोटल क्यों नहीं लिखा, क्योंकि वो टोटल का नहीं पूछ रहा है, वो साफ साफ बोल दिया कि ऊपर ट्रायंगल चाहिए और नीचे सर्कल चाहिए, तो आंसर आ गया बच्चों थ्री Ratio टू। क्लियर है ये, कोई डाउट नहीं है, बहुत बढ़िया। ए पार्ट हो गया, बी पार्ट देखो बच्चों, ए पार्ट हो गया, बी पार्ट। बी पार्ट में आपसे बोल रहा है number of squares to all the figures inside the rectangle. अब यहाँ पे ऑल द फिगर्स की बात कर लिया, तो पहले किसकी बात कर रहा है, number of squares, number of squares to the all figures, all figures. जल्दी बताओ कितने स्क्वायर हैं, स्क्वायर जानते हो, फिगर है, स्क्वायर में कितनी साइड्स होती है सबसे पहले तो ये बता दो मुझे, फोर साइड्स, ठीक है। In a quadrilateral when all sides are equal it is known as square. मतलब एक क्वाड्रिलेटरल में जिसमें फोर साइड्स होती हैं, अगर चार की चारों साइड फोर साइड्स इक्वल हो गई, ये इसके बराबर बराबर बराबर, तो ये क्या हो जाएगा, स्क्वायर। तो यहां पर कितने स्क्वायर दिख रहे हैं बच्चों, वन एंड टू, दो स्क्वायर दिख रहे हैं, तो ऊपर आ गया टू। टोटल कुल मिला के कितने फिगर हैं, कुल मिला के इसको भी काउंट करना है, सब मिला के one one two three four five six seven. तो नीचे कितने फिगर आ गए बच्चों, ऑल फिगर से पूछ रहा है, तो नीचे आ गया सेवन। ऊपर हमसे स्क्वायर की बात कर रहा था, स्क्वायर कितनी बार था, केवल और केवल दो बार, तो ऊपर आ गया टू। तो इसका आंसर आ गया बच्चों टू Ratio सेवन, क्योंकि ऐसा कोई भी टेबल नहीं है जिसमें टू और सेवन एक साथ आते हों, इसलिए इसको हमने सिंपलेस्ट फॉर्म में नहीं किया। ये ऑलरेडी बच्चों सिंपलेस्ट फॉर्म में है, किसी से ये कट नहीं हो सकते हैं, इसलिए यही आंसर आ जाएगा टू Ratio सेवन। आइए इसका लास्ट पार्ट देखते हैं, सी वाला पार्ट बच्चों।
नंबर ऑफ सर्कल्स, ऊपर क्या पूछ रहा है, नंबर ऑफ सर्कल्स, ठीक है, और नीचे क्या पूछ रहा है देख के बताओ, टू के बाद क्या लिखा, ऑल फिगर्स। अच्छा ऑल फिगर्स, इस रेक्टेंगल के अंदर जितने आ रहे हैं, ठीक है, उनकी बात कर रहा है बस। तो नंबर ऑफ सर्कल्स हमने पहले ही काउंट कर लिया था, वन एंड टू, दो सर्कल हैं, ऑल फिगर कितने हैं बच्चों, सेवन, तो इसका भी आंसर कितना आ गया, टू Ratio सेवन। इसमें कोई डाउट नहीं होगा, बहुत आसान था और बार बार ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में तीन नंबर में पूछा जा चुका है, तो ये क्वेश्चन आसान के साथ साथ इंपॉर्टेंट भी है, तो इसको बेहतरीन प्रैक्टिस के साथ ही करना है आपको, प्रैक्टिस जरूर करना है क्लास के बाद। जैसे ही क्लास खत्म होती है उसके बाद बच्चों, क्लास खत्म होने के दो घंटे के अंदर मैं चाहता हूं कि मेरे पास सारे बच्चों के 12.1 के सारे क्वेश्चंस का सॉल्यूशन आ जाए। दो घंटा क्यों दिया मैं, क्योंकि क्लास खत्म होने के बाद बिना देखे आपको एक एक क्वेश्चन करना है, उसके बाद मुझे उसकी फोटो क्लिक करके सेंड करना है, ठीक है ना, हमेशा जैसे करते हो आप वैसे ही करना है। बहुत बढ़िया, तो ये क्वेश्चन हमने थर्ड देख लिया, आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन बच्चों देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर में बोल रहा है the distance travelled by Hamid and Akhtar. दो लोग हैं, एक हामिद हैं और एक अख्तर हैं। In an hour is nine kilometre and twelve kilometre. In an hour मतलब एक घंटे की बात कर रहा है। In an hour Hamid travelled, Hamid कितने ट्रेवल कर रहे हैं, हामिद, पहले हामिद लिखे हैं मतलब नाइन किलोमीटर, एक घंटे में हामिद जो हैं नौ किलोमीटर चल रहे हैं, ठीक है, चल रहे हैं या दौड़ रहे हैं, ट्रेवल कर रहे हैं। अख्तर जो हैं, अख्तर कितना कर रहे हैं बच्चों, अख्तर ट्रेवल्ड कितना किलोमीटर, ट्वेल्व किलोमीटर, ट्वेल्व किलोमीटर अख्तर ट्रेवल कर रहे हैं। क्लियर है इतनी बात? क्या पूछ रहा है आपसे, find the ratio of Hamid, पहले speed, speed of Hamid to the speed of Akhtar. एक बात समझो, पहले स्पीड का फॉर्मूला समझो। स्पीड इक्वल टू क्या होता है बच्चों, डिस्टेंस अपॉन टाइम, ये फॉर्मूला होता है। जो Ratio डिस्टेंस का होता है वही Ratio किसका होता है, स्पीड का होता है। रट लो ये बात, जो Ratio डिस्टेंस का होगा वही Ratio बच्चों स्पीड का होगा। क्या लिख दिया मैंने, जो Ratio डिस्टेंस का होता है, डिस्टेंस का नोट डाल के आप भी लिखो मेरे साथ ही अभी, होता है वही Ratio स्पीड का भी होगा, स्पीड का भी होगा, पहली बात। ये पहला नोट था। दूसरा नोट बच्चों, जो Ratio टाइम, देखो डिस्टेंस का जो होगा वही स्पीड का, लेकिन टाइम के साथ उल्टा हो जाता है क्योंकि स्पीड ऊपर आ रहा है, टाइम नीचे आ रहा है। जो Ratio टाइम का होगा, जो Ratio टाइम का होगा, स्पीड उसका क्या हो जाएगा, रेसिप्रोकल हो जाएगा। तो जो Ratio टाइम का होगा, स्पीड का Ratio उसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, स्पीड का Ratio उसका रेसिप्रोकल हो जाएगा। ठीक है बच्चों, ऐसे आपको भी लिख लेना है अपनी लैंग्वेज में। ठीक है, इस लैंग्वेज में इसलिए लिखवाया जिससे कि आप आराम से इसको कनेक्ट कर पाओ जो मैं बताना चाह रहा हूं। तो दूसरा पॉइंट अभी आएगा, कहीं ना कहीं आगे आना होगा। तो पहले पॉइंट का ये क्वेश्चन है, तो मैं ये नोट कर लिया आपने, स्क्रीनशॉट ले लो, बाद में नोट कर लेना, इसको मैं हटा रहा हूं। तो मैं दूसरा पॉइंट अब हटा रहा हूं बच्चों, जो बच्चा नहीं लिखा हो video पॉज करके बैक करके लिख ले। ठीक है, तो मैंने बोला कि जो Ratio डिस्टेंस का होगा, डिस्टेंस हमें पता है 9 किलोमीटर और 12 किलोमीटर, तो क्या पूछ रहा है हमसे पहले वो लिख लेते हैं। स्पीड ऑफ हामिद, पहले हामिद की बात कर रहा है ना, speed of Hamid to speed of Akhtar, speed of Akhtar, Hamid की स्पीड। अब देखो स्पीड का Ratio निकालना है तो स्पीड नहीं पता है हमें, स्पीड पता है क्या, स्पीड पता है क्या, नहीं पता है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। क्यों? क्योंकि हमें स्पीड का नहीं पता है तो क्या हुआ, डिस्टेंस तो पता है, और जो डिस्टेंस का Ratio होता है वही किसका Ratio हो जाएगा बच्चों, वही हमारा स्पीड का Ratio हो जाएगा जो डिस्टेंस का Ratio होता है। तो हमें स्पीड का निकालना, कोई दिक्कत नहीं, स्पीड नहीं पता है तो हम तो डिस्टेंस का निकाल लेंगे। नाइन अपॉन ट्वेल्व, थ्री थ्री जा नाइन, थ्री फोर जा twelve, answer is three ratio four. तो यही डिस्टेंस का भी Ratio होगा और यही Ratio बच्चों स्पीड का भी हो जाएगा। क्लियर है यहां तक या कोई डाउट है आपको? क्लियर होगा आई होप, ठीक है ना, बहुत बढ़िया। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, बार बार एग्जाम में आ रखा है और जिसका मैंने इंपॉर्टेंट लिख दिया उसको बिल्कुल बढ़िया से करके जाना एग्जाम में। तो देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, ठीक है। ये फ्रैक्शन में आपने पढ़ रखा है और ये चैप्टर जब, ये क्वेश्चन जब एग्जाम में पूछा जाता है तो यहां से नहीं, वो फ्रैक्शन से पूछा जाता है, लेकिन दोनों जगह एक ही क्वेश्चन है इसलिए इंपॉर्टेंट तो है। आइए देखते हैं क्या लिखा है, इसको थोड़ा सा सीधा सीधा लिख दूं मैं। फिफ्टीन अपॉन एटीन, एक बॉक्स बना दिया, नीचे सिक्स लिख दिया, टेन बना के नीचे बॉक्स बना दिया। अच्छा इतने बॉक्स बनाएगा, अभी देखते हैं, अभी देखते हैं।
इससे आसान कुछ नहीं हो सकता। जो तरीका बता रहा हूं ध्यान से सुन लो बस, और बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन देखने को मिलता ही मिलता है, एक नंबर या दो नंबर में। वो बहुत आसान है, तुरंत हो जाता है, तुरंत के तुरंत हो जाता है, ज्यादा लिखना भी नहीं पड़ता, बस आपको टेबल आनी चाहिए। कैसे, आइए देखते हैं। आइए बच्चों इस क्वेश्चन को करने का एक बेहतरीन तरीका बताता हूं आपको कि फटाफट इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। पहले इन दोनों को देखो, बाकी सबको भूल जाओ। चलो मैं हटा ही देता हूं ना, भूलना क्यों है, हटा ही देता हूं, बाकी सबको हटा दिया। पहले इन दोनों को देखो, 18 से 6 कैसे आएगा? या तो आपको मल्टीप्लाई करना है या तो आपको डिवाइड करना है। तो सोचने में थोड़ा सा देखो, वैसे मैं बता दूं तो 18 से 6 कैसे आएगा, 18 को 3 से डिवाइड करोगे तो, लेकिन आप लोगों के लिए थोड़ा मुश्किल हो गया ये कि सर आपको तो पता है 18 को 3 से डिवाइड करने पर 6 आ जाता, मुझे नहीं पता। ठीक है, कोई बात नहीं, छोटे नंबर को पकड़ो, छोटे नंबर को। 6 से 18 कैसे आता है ये तो आपको पता ही होगा। 6 की टेबल पढ़ो, 6 वन जा 6, 6 टू जा 12 एंड 6 थ्री आर 18, 6 थ्री जा 18। तो 6 से 18 कैसे आया? जब हमने इसको 3 से मल्टीप्लाई किया, यही हुआ ना। यहां से यहां जाने के लिए आपने 3 से मल्टीप्लाई किया, तो यहां से भी यहां जाने के लिए बच्चों आप 3 से मल्टीप्लाई करेंगे। किसकी टेबल में, किसकी टेबल में 3 से मल्टीप्लाई करने पर 15 आता है? 5 की टेबल सुनाओ मुझे। 5 वन जा 5, 5 टू जा 10, 5 थ्री जा 15। मतलब यहां पर क्या आना चाहिए बच्चों? 5 आना चाहिए। आ रही बात समझ में? चलो बहुत बढ़िया। बस अगला वाला देख लेते हैं, 10 अपॉन बॉक्स और उसके अगला वाला बॉक्स अपॉन 30। देखो कैसे, कितना आसान तरीका बता रहा हूं। कोई भी लाइन पकड़ लो। अब ये दोनों भर दी, दोनों भर दिया मैंने, ये भी और ये भी। 5 से 10 बनाना आसान है ना। 5 से 10 कैसे आया होगा बच्चों? 5 वन जा 5, 5 टू जा 10, मतलब जब आपने 2 से इसमें मल्टीप्लाई किया होगा 5 इंटू टू टेन। तो यहां भी 6 इंटू टू कर दो तो कितना आ जाएगा बच्चों यहां पर 12। क्लियर है? अब ये तीनों लाइन हमें पता है, इसको निकालना है। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, यहां बच्चे फंस जाते हैं। अब आप क्या दिमाग लगाते हो कि 12 से 30 कैसे आएगा? 12 वन जा 12, 12 टू जा 24, 12 थ्री जा 36 हो गया, 30 तो आया ही नहीं, अब क्या करें? तो जरूरी थोड़ी ना है कि यहीं से जाओ, ये भी तो लाइन है हमारे पास, ये भी तो लाइन है, कहीं से पहुंच जाओ 30 तक। इस लाइन से पहुंचते हैं 30 तक। यहां पर 6 है बच्चों, सिक्स, सिक्स की टेबल में 30 आता है कि नहीं, आओ पढ़ के देखते हैं। सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स फाइव जा थर्टी, सिक्स को फाइव से मल्टीप्लाई किया तो कितना आया 30। तो ऊपर वाले को भी 5 से मल्टीप्लाई करो, 5 को, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। ये करने का बहुत ही बेहतरीन और आसान तरीका है बच्चों, बिल्कुल आपको भी ऐसे ही करना है।
ये मेथड मैंने फ्रैक्शन चैप्टर में ऑलरेडी बता रखा है, तो आप वहां भी देख सकते हैं और यहां भी अभी भी डाउट हो तो आप दोबारा पूछना, मैं इसको और बढ़िया से और एग्जाम्पल्स के साथ करा दूंगा। क्लियर है? ठीक है, आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स, इन सब का Ratio निकालना है, तो इसमें आपको मिलने वाला है होमवर्क। मैं अच्छा Ratio निकालना है, पहले कुछ काम की बात सुनो, नोट। किसी का भी Ratio निकाल रहे हो तो दोनों की यूनिट, यूनिट जो है एक जैसी होनी चाहिए। सर ये यूनिट क्या होता है, हमें तो नहीं आता। यूनिट क्या होता है बच्चों, मैं बता रहा हूं। जैसे आप जब चीनी खरीदने जाते हो दुकान पर, कभी गए हो, या मम्मी पापा या आप कभी जाते ही होगे, कभी गए ही होगे, तो जब आप शुगर खरीदने जाते हो, चीनी खरीदने जाते हो बच्चों, तो वहां दुकानदार से क्या बोलते हो कि दो किलोमीटर चीनी दे दो मुझे, यही बोलते हो, दो किलोमीटर चीनी दे दो, या ऐसे बोलते हो दो लीटर चीनी चाहिए? नहीं बोलते हो, आप बोलते हो दो किलोग्राम चीनी चाहिए। तो जो किलोग्राम है वही यूनिट है। दो किलोग्राम क्या चाहिए? यूनिट चाहिए, चीनी चाहिए। अगर मैं बोलूं आपसे घर से, आपके घर से आपका स्कूल कितनी दूर है, आपके घर से बच्चों आपका स्कूल कितनी दूर है, तो आप क्या बताएंगे? फाइव किलोग्राम ऐसे बताओगे, या फाइव लीटर दूर है सर मेरे घर से मेरा स्कूल, फाइव लीटर? नहीं, ऐसे भी नहीं बताओगे। कैसे बताओगे? फाइव किलोमीटर। तो आपने अपने घर से अपने स्कूल की डिस्टेंस बता दिया फाइव किलोमीटर। अगर मैं पूछूं कि आपको कोल्ड ड्रिंक खरीदने जाना है, मम्मी बोल रही गर्मी का मौसम चल रहा है, गर्मी का सीजन है, और मम्मी बोल रही है बेटा कोल्ड ड्रिंक ले आओ दुकान से, मम्मी ने दे दिए सौ रुपए आपको, तो अपने मन से तो लाओगे नहीं, मम्मी से पूछोगे मम्मी आधे लीटर का चाहिए या दो लीटर का चाहिए या एक लीटर का चाहिए। मतलब बच्चों इसका यूनिट हो गया लीटर। तो ये सब यूनिट है। यूनिट क्या होता है बच्चों? किसी भी चीज को मेजरमेंट किसमें करते हैं वही यूनिट होता है। जैसे आपकी हाइट, आपकी जब हाइट होती है तो या तो हम उसको फीट में मेजरमेंट करते हैं, जैसे मैं छह फीट का हूं तो मैं छह फीट बताऊंगा, या मैं सेंटीमीटर में भी बता सकता हूं, मीटर में भी बता सकता हूं। ये सब की सब जो है यूनिट है। साइंस में एक चैप्टर आप पढ़े होंगे यूनिट एंड इट्स मेजरमेंट, ठीक है ना। ये चैप्टर आप और भी बहुत बार पढ़ोगे और पढ़ भी चुके हो, तो आप समझ चुके होगे अब अभी तक की यूनिट्स का क्या मतलब होता है। आ रही बात समझ में? तो मैं बताना ये चाह रहा हूं कि कभी भी दो चीजों का Ratio निकालोगे, जैसे मैं बोल दिया आपसे कि रुपीज फाइव का Ratio निकालो हजार पैसे से, एक हजार पैसे से। जब भी बच्चों दो चीज का हम Ratio निकालते हैं उनकी यूनिट जो है हमेशा हमेशा एक जैसी होनी चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल ये मैंने क्वेश्चन दिया आपको कि पांच रुपए का, ये रुपए में दे दिया मैंने, फाइव रुपीज का आपको Ratio निकालना है थाउजेंड पैसे से। अब एक जगह रुपया लिखा है, एक जगह पैसे लिखे हैं, तो आप पहले या तो दोनों को पैसे में बना लो या तो दोनों को रुपए में बना लो, दोनों ऑप्शन सही हैं, लेकिन दोनों एक जैसे दिखने चाहिए। कैसे बनाएंगे सर? तो आपको कन्वर्जन सिखाया गया होगा, आता है या नहीं कन्वर्जन? नहीं आता मैं बता दूंगा, टेंशन नहीं लेना है बिल्कुल भी। आइए सीखते हैं, पहले यही क्वेश्चन देखते हैं। तो हम क्या करेंगे, इसको भी पैसे में बनाएंगे। हमें पता है कि बच्चों एक रुपए में सौ पैसे होते हैं, इन रुपीज वन हंड्रेड पैसे, देयर आर हंड्रेड पैसे, मतलब एक रुपए में हंड्रेड पैसे होते हैं, तो हजार पांच रुपए में कितने हो जाएंगे बच्चों? जब भी आपका, आपको एक चीज का रेट पता हो, एक का पता है ज्यादा का पूछ रहा है तो मल्टीप्लाई करेंगे, एक का पता है ज्यादा का पूछ रहा है तो मल्टीप्लाई करेंगे, तो फाइव मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड मतलब पांच रुपए में बच्चों फाइव हंड्रेड पैसे होंगे। हमारा क्वेश्चन चेंज हो गया, ये जो क्वेश्चन था ये चेंज होके अब क्या बन गया, आइए देखते हैं। अब ये क्वेश्चन बन चुका है बच्चों, रुपीज फाइव की जगह पर हम क्या लिखने वाले हैं, फाइव हंड्रेड पैसे टू थाउजेंड पैसे। क्या अब दोनों की यूनिट एक जैसी दिख रही है आपको? बिल्कुल दिख रही होगी। तो हम क्या करेंगे, अब जैसे हमें Ratio निकालना है, टू के पहले जो लिखा है ऊपर आएगा, टू के बाद जो लिखा है नीचे आएगा, दो जीरो से दो zero cancel, five upon ten, five one जा फाइव, फाइव टू जा ten, answer is one ratio two. तो ये करने का सही तरीका है। याद रखोगे एक बात कि हमेशा यूनिट जो है, जो यूनिट है किसी भी चीज का एक जैसा होना चाहिए, जब ही हम Ratio निकाल सकते हैं, नहीं तो हम उसका Ratio नहीं निकाल सकते हैं। सबसे पहले लेकिन हमारा जो क्वेश्चन है, हमें जो क्वेश्चन दिया गया है बच्चों, इस क्वेश्चन में सबकी यूनिट ऑलरेडी सेम है, एक जैसी है। जैसे पहले क्वेश्चन में तो कोई यूनिट ही नहीं है, दोनों नंबर हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर तो दोनों नंबर हैं, यहाँ भी दोनों नंबर है, ना इसके पास यूनिट है ना इसके पास। अब दोनों यूनिट लेस हैं, ना तो इसके पास यूनिट है ना तो इसके पास यूनिट है, तो यहां पर कोई दिक्कत नहीं है। क्यों नहीं है दिक्कत? क्योंकि दोनों एक जैसे हैं। कैसे हैं एक जैसे? इनके ना इसके पास कुछ है ना इसके पास कुछ है। यहां देखो थर्ड वाले में इसके पास किलोमीटर, इसके पास भी किलोमीटर, क्या कोई दिक्कत है? नहीं है, दोनों एक जैसे हैं। लास्ट वाले में देखो इसके पास मिनट, इसके पास मिनट, क्या कोई दिक्कत है? नहीं है। इसमें मैं दो क्वेश्चन फर्स्ट एंड लास्ट बताऊंगा बच्चों आपको, बाकी के दो क्वेश्चंस आपके लिए होमवर्क हैं।
ये दोनों। आइए देखते हैं पहले फर्स्ट क्वेश्चन। इसमें बोल रहा है 81 का Ratio निकालो 108 के साथ, यही बोल रहा है ना, तो डायरेक्टली निकाल दो, जो पहले लिखा है उसको ऊपर लिखो, जो बाद में लिखा है उसको नीचे लिखो, कौन से नंबर किसकी टेबल में आते हैं। तो डिविजिबिलिटी रूल आपको पता है 3 की। अब मुझे तो सब कुछ आता है, मैं तो सही बता दूं कि 27 की टेबल में आते हैं। मुझे 27 की टेबल क्योंकि आती है, लेकिन आपको नहीं आती, नहीं आती ना, लेकिन 3 की टेबल तो आती है आपको, कोई दिक्कत नहीं बच्चों, 3 की टेबल आती है वहीं से कर लेंगे। क्या 3 की टेबल में ये आएगा, कैसे पता करें? इन दोनों को ऐड करो, 8 प्लस 1 9, और ऐड करने के बाद 9 आ रहा है, क्या 9 3 की टेबल में आता है? बिल्कुल आता है, तो ये भी आएगा बच्चों। 3 2 जा 6, कितना बच गया 2, क्योंकि ये 8 था, 2 इसके सामने लगाओ, ये कितना बन गया 21, 3 7 जा 21। आइए इसको कट करते हैं 3 से, ये भी कट हो जाएगा क्योंकि 8 प्लस 1 9, 3 की टेबल में 9 आता है तो ये भी आएगा। 10 लिखा है, 3 3 जा 9, 3 3 जा 9, लेकिन ये कितना लिखा है 10, तो जो 1 बच गया है क्योंकि 3 3 जा 9 होता है, ये लिखा है 10, जो 1 बच गया बच्चों इसके सामने ले जाके खड़ा कर दो, 18 बन चुका है। लिखना नहीं है, मन में मन में मन में करना है। इसके सामने अगर 1 लगा दिया तो 18 बन चुका है, 3 6 जा 18। तो अभी हमारा कितना आ रहा है, ऊपर 27 नीचे 36। क्या कोई टेबल है जिसमें 27 और 36 आता है? 9 की टेबल बच्चों, 9 3 जा और 9 4 जा, तो आंसर इज 3 Ratio 4, क्योंकि अब कोई भी टेबल नहीं है जिसमें 3 और 4 एक साथ आ रहे हों, तो आंसर इज 3 Ratio 4। आइए इसका डी वाला पार्ट देखते हैं बच्चों। डी वाला पार्ट, ये तो ए वाला पार्ट था, डी वाले पार्ट में आपसे बोल रहा है 30 मिनट्स टू 45 मिनट्स, इनका Ratio निकालना है। दोनों जगह यूनिट चेक करो, यूनिट एक जैसी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। सीधे ऐसे लिख लो, किसकी टेबल में आएगा बच्चों, तो 5 की टेबल से कट करो, 5 6 जा 30, 5 9 जा 45, 3 की टेबल में ये भी आएगा, ये भी आएगा, 3 2 जा 6, 3 3 जा 9, आंसर इज 2 Ratio 3। क्लियर हो गई बात या कोई डाउट है यहां तक? समझ में आ गया? बहुत बढ़िया बच्चों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। Next question is seventh, seventh question देखते हैं बच्चों। ठीक है, पूरा कराऊंगा, भागना नहीं किसी को, क्योंकि पढ़ना है, मेहनत तो करनी पड़ेगी ना। अगर बिना मेहनत किए नंबर आ जाता तो सारे बच्चे टॉपर होते। जो मेहनत करता है बच्चों उसी के नंबर आने हैं, और जो ज्यादा मेहनत करेगा वो टॉपर बन जाएगा, है ना। तो आप खुद ही डिसाइड कर लो कि आपको नंबर लाने हैं या नहीं लाने हैं और कितने लाने हैं। अगर बढ़िया नंबर लाने हैं तो पढ़ाई करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी। और आओ, जब मैं मेहनत कर रहा हूं तो आप तो करोगे। मैं किसके लिए मेहनत कर रहा हूं? आपके लिए। आप किसके लिए मेहनत कर रहे हो? अपने लिए। तो अपने लिए तो कम से कम करो मेहनत, ठीक है ना। आइए देखते हैं सेवेंथ क्वेश्चन। ये वही वाला क्वेश्चन है जो मैं अभी बता रहा था, यूनिट एक जैसी करने वाली। इसको देख लो, first question 30 minutes to A part, 30 minutes to 1.5 hours, clear है ये। यहां पर मिनट लिख दिया, यहां पर आर लिख दिया, ये क्या कर रहा है, ये दोनों को एक जैसे करेंगे। कैसे, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं बच्चों, in one hour, how many minutes in one hour. एक घंटे में बच्चों होते हैं 60 मिनट्स। कितने मिनट्स, 60 मिनट्स। तो डेढ़ घंटे में 1.5 आवर में कितने मिनट्स होंगे? तो मैंने अभी क्या बताया पिछले क्वेश्चन में कि जब एक का पता है ज्यादा का पूछ रहा है, एक का पता है ज्यादा का पूछ रहा है, तो ज्यादा वाला इससे मल्टीप्लाई हो जाएगा। 1.5 पॉइंट फाइव इंटू सिक्सटी करोगे, मल्टीप्लाई करना आपको आता होगा, तो ये आ जाएगा बच्चों 90 मिनट्स, 90 मिनट्स। अब ये क्वेश्चन दोबारा लिखेंगे, क्या लिखा है बच्चों, 30 मिनट्स टू डेढ़ घंटा 1.5 आवर्स को क्या लिख देंगे, 90 मिनट्स। क्या लिख देंगे, 90 मिनट्स। आइए Ratio निकाल लो, अब दोनों एक जैसे हो गए हैं। 30 अपॉन 90, जीरो से जीरो कैंसिल, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा nine, one upon three and ratio is one ratio three. जो मैंने बताया था अभी समझा के वही बिल्कुल है। और यहां पर क्या आ गया वो तो मैं रुपए और पैसे में बताया था, लेकिन बच्चों ये वाला किसमें है, मिनट में है और आर में है। तो सबसे पहले दोनों को बदल लो, या तो दोनों को आर में कर लो या तो दोनों को मिनट में कर लो। हमेशा छोटी यूनिट की तरफ जाया करो। मिनट छोटा होता है या घंटा छोटा होता है, आर छोटा होता है। बच्चों मिनट छोटा होता है तो मिनट की तरफ जाएंगे। कहने का मतलब इसको ऐसे ही रहने दो, प्रेफरेंस किसको ज्यादा देना है, जो छोटा होता है। इससे कैलकुलेशन आसान हो जाती है। वैसे आप चाहो तो इसको भी आर में कन्वर्ट करके कर लो, लेकिन वो आपके लिए मुश्किल लगेगा। जो छोटा होता है उसमें कन्वर्ट करो। तो आर को हम किस में कन्वर्ट कर देंगे बच्चों, मिनट में। और ये क्वेश्चन ऐसे हो जाएगा, कोई डाउट नहीं है ना, ठीक है। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब आइए देखते हैं ये वाला सी वाला पार्ट, सी वाला पार्ट अभी ये दोनों बताऊंगा, बी और डी, टेंशन मत लो। सी वाला पार्ट क्या है बच्चों, 55 पैसे टू रुपीज वन। एक जगह रुपया लिख दिया, एक जगह पैसा लिख दिया। बड़ा कौन होता है, रुपया, छोटा कौन होता है, पैसा। तो किसमें बदलेंगे, पैसे में बदलेंगे। तो ये तो पहले से पैसे में है, कोई दिक्कत नहीं। एक रुपए में कितना पैसा बच्चों, 100 पैसे। एक रुपए में कितने पैसे, 100 पैसे होते हैं। तो ये क्या बन जाएगा, 55 पैसे टू हंड्रेड पैसे, है ना। अब दोनों एक जैसे हो गए हैं, दोनों पैसे में आ चुके हैं, तो इनका सीधे सीधे Ratio निकालेंगे। कैसे निकालेंगे देखिए, यहां पर 55 और ये हो गया 100। क्या ये दोनों किसी की टेबल में आएंगे बच्चों? आज ही मैंने एक बात बताई है आपको, क्या बात बताई है कि जिसके, जिस नंबर के लास्ट में 5 या 0 आता है वो हमेशा किसकी टेबल में आता है बच्चों? 5 की टेबल में। तो ये दोनों 5 की टेबल में आ रहे होंगे। देखो फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन और एक जीरो बचा है यहां लगा दो, कितना आ गया है इलेवन अपॉन ट्वेंटी। क्या ऐसी कोई टेबल है जिसमें 11 भी आ रहा हो 20 भी आ रहा हो? नहीं है। तो इसका आंसर आ गया बच्चों इलेवन Ratio ट्वेंटी। तो ये हमने दो पार्ट तो देख लिया, ए पार्ट और सी पार्ट। अब नंबर आ जाता है बी और डी पार्ट का। तो बी और डी पार्ट के लिए आपको कन्वर्जन आना चाहिए। क्या आपको आता है कन्वर्जन या वो भी सीखना है? आता है? बढ़िया से नहीं आता? चलो मैं वो भी सिखाऊंगा बच्चों, टेंशन नहीं लेना है। सारी चीजें आज की क्लास में ही सीखेंगे, कुछ भी छोड़ने वाले नहीं है हम। तो ये आप स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लो, मैं इसको हटा रहा हूं अभी, ठीक है ना, पॉज करके ले लो, ठीक है। तो इसको मैं बच्चों हटा रहा हूं, क्लियर हो गया होगा ये पहला और तीसरा क्वेश्चन इसका। अब हम देखते हैं, पहले थोड़ा सा सीखते हैं बच्चों कन्वर्जन, उसके बाद इसके दूसरे और लास्ट वाले पार्ट को करेंगे। तो मैं कुछ लाइन लिख रहा हूं, ये लाइन आपको याद कर लेनी है बिल्कुल ऐसे ही। आप भी लिखो, नोट है ये, नोट मेरे साथ लिख लिया करो। लिखो kilo hecto deca metre, kilo hecto deca metre deci centi millimetre, deci centi millimetre. ऐसे आपको भी लर्न होना चाहिए कैसे kilo hecto decametre deci centi millimetre, kilo hecto decametre deci centi millimetre. याद हो गया, kilo hecto decametre deci centi millimetre. अभी याद कर लो, kilo hecto decametre deci centi millimetre, ठीक है ना, इतना याद कर लिया कैसे, kilo, kilo hecto decametre deci centi millimetre लिख लिया, याद कर लिया, ठीक है बच्चों। यहां मीटर की जगह पर और क्या आ सकता है, ग्राम आ सकता है, और क्या आ सकता है बच्चों, लीटर आ सकता है। तीनों के लिए एक ही रूल है। अगर इतना आपने लर्न कर लिया kilo hecto decametre deci centi millimetre तो ये काम हो जाएगा, कभी भी आपको कन्वर्जन में दिक्कत नहीं आएगी। आइए देखते हैं कि कन्वर्जन कैसे करना चाहिए हमें। सबसे पहले रूल नंबर वन, अगर इधर से इधर जाएंगे तो मल्टीप्लाई और इधर से इधर आएंगे तो डिवाइड। ये क्या बता दिया, कब इधर से इधर जाएंगे कब इधर से इधर आएंगे सब पता चल जाएगा, टेंशन नहीं लेने का, ठीक है ना, सब पता अभी चल जाएगा।
अब देखो जब मीटर मीटर वाला टेबल पढ़ेंगे तो ये हो जाएगा kilometre, hectometre, decametre, metre, decimetre, centimetre, millimetre. मतलब मीटर वाले के लिए सबके लास्ट में मीटर लगा दो, ग्राम वाले के लिए सबके लास्ट में ग्राम लगा दो, और लीटर वाले के लिए बच्चों सबके लास्ट में क्या लगा दो, लीटर लगा दो। वो आप खुद कर लेना। सबसे पहले आ जाओ अपने एग्जाम्पल नंबर इस पर। बोल रहा है 40 सेंटीमीटर टू 1.5 मीटर। छोटा कौन है? जो इधर है छोटा है, जो इधर है बड़ा है, इधर छोटा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, उससे बड़ा, सबसे बड़ा। तो सेंटीमीटर ये रहा, सेंटीमीटर से आपको कहां जाना है, सेंटीमीटर से बच्चों आपको कहां जाना है ध्यान से बताओ। तो ये रहा सेंटीमीटर और ये रहा मीटर, दिख गया। मैं कन्वर्ट करना चाहता हूं 1.5 मीटर को किसको बच्चों, 1.5 मीटर को किसमें, सेंटीमीटर में। ये बात क्लियर है? 1.5 मीटर को सेंटीमीटर में, क्यों? क्योंकि हमेशा छोटे में कन्वर्ट करो, ये छोटा है तो इसको भी छोटा बनाओ। अब हमें मीटर से कहां जाना है, सेंटीमीटर में। जहां से जाना है वहां लिख दो वन और जहां तक जाना है जीरो लगा लो। तो ये क्या लिख दिया मैंने, हंड्रेड। कहां से कहां जा रहा हूं, मीटर से सेंटीमीटर में। इधर से उधर जाएंगे जब, मतलब लेफ्ट से राइट जाएंगे जब, तो लेफ्ट से राइट जाने में बच्चों क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। तो जो भी यहां लिखा हुआ है उसको मल्टीप्लाई कर देना है। किससे करना है बच्चों, जो यहां पर आ गया वन जीरो जीरो, मतलब हंड्रेड से। जब आप 1.5 को 100 से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आ जाता है, 150 सेंटीमीटर। तो अब हमारा ये क्वेश्चन क्या बन चुका है बच्चों, ये बन चुका है 40 सेंटीमीटर टू 150 सेंटीमीटर। दोनों एक जैसे कर दिया मैंने, इसको सेंटीमीटर और इसको भी सेंटीमीटर में कर दिया। क्या ये बात समझ में आ गई? तो अब हम दोनों का Ratio निकाल सकते हैं। कैसे, यहां पहले इतना आप नोट कर लो, ये वाला स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। यहां मैं बता देता हूं 40 सेंटीमीटर टू क्या बन गया था, 150 सेंटीमीटर। क्या दोनों एक जैसे हो गए? बिल्कुल हो गए। तो दोनों को कर दो डिवाइड, जीरो से जीरो कट गया, कितना आ गया बच्चों, फोर अपॉन फिफ्टीन। क्या फोर और फिफ्टीन एक ही टेबल में आते हैं? क्या कोई ऐसा टेबल है जिसमें फोर और फिफ्टीन दोनों आते हैं बच्चों? नहीं है। तो नहीं है तो यही हो गया अपना आंसर फोर Ratio फिफ्टीन। क्या कोई डाउट है किसी बच्चे को इसमें? कैसे आया फोर Ratio फिफ्टीन, कैसे हमने दोनों को सेंटीमीटर और मीटर को एक जैसा बना लिया, सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया, ये सारी बातें क्या आपको समझ में आ चुकी हैं? आ गई होंगी बच्चों। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप ले लें। अब मैं ये कुछ चीजें हटा रहा हूं और हम लोग देखने वाले हैं क्वेश्चन नंबर लास्ट।
ठीक है ना, कर लिया होगा आपने। तो इसको मैं हटा दिया यहां से और इसको मैंने हटा दिया यहां से, क्लियर। अब हम देखते हैं बच्चों लास्ट वाला question, part number D, part number D, इसको भी हटा ही देते हैं। पार्ट नंबर डी को ध्यान से देखिए, पार्ट नंबर डी में क्या बोल रहा है। पार्ट नंबर डी में आपसे बोल रहा है 500 मिलीलीटर टू 2 लीटर। एक मिलीलीटर में है, एक लीटर में है, पहले ये डिसाइड करो छोटा कौन बड़ा कौन। मिली वाला तो सबसे छोटा होता है और लीटर तो बड़ा होता है। ये तीनों एक ही लाइन में है। यहां से बच्चों फिर से इधर जाना है तो क्या करेंगे हम, मल्टीप्लाई करेंगे। दो लीटर को हमें बदलना है किसमें, मिलीलीटर में। किसमें बदलना है बच्चों, मिलीलीटर में। मिलीलीटर में बदलना है। यहां से, यहां से लीटर से कहां जाना है, मिलीलीटर जाना है। मतलब इधर से इधर को जाना है, क्योंकि मिलीलीटर वहां है, यहां से जाना है उधर। उधर जाने के लिए क्या करते हैं, मल्टीप्लाई। तो यहां पे जो लिखा है वो लिख लो, जो भी यहाँ पे लिखा है लिख लो, मल्टीप्लाई लगा दो। लीटर जहां से स्टार्ट कर रहे हो वहां पर वन, वहां पर वन, और जहां तक जा रहे हो जीरो लगाते जाओ, एक जीरो, दो जीरो, तीन जीरो। यहां पर कितना लिखा था वन, तो कितना हो गया बच्चों वन थाउजेंड। वन थाउजेंड को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ गया टू थाउजेंड मिलीलीटर। मतलब दो लीटर में दो हजार मिलीलीटर होता है, ठीक है ना। तो क्वेश्चन क्या बन गया हमारा, डी वाला पार्ट 500 मिलीलीटर टू 2000 मिलीलीटर, यही बन चुका है। क्या दोनों जगह यूनिट एक जैसी आ रही है? बिल्कुल आ रही है बच्चों। तो इनका निकाल दो जल्दी से रेशियो। दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गया, बचा क्या फाइव अपॉन ट्वेंटी। फाइव और ट्वेंटी कौन सी टेबल में आएंगे, फाइव वन जा फाइव फोर जा बच्चों, वन अपॉन फोर। तो ये आंसर आ चुका है अपना one is to four, one ratio four answer आ चुका है इसका। बहुत ही बेहतरीन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, बहुत बार एग्जाम में आ रखा है। क्लियर हुई बात या कोई डाउट है? आई होप सबको समझ में आ गए होंगे ये चार के चार क्वेश्चन। ये चारों क्वेश्चन ही बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है ना। तो आइए बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट में बोल रहा है इन अ ईयर, मतलब एक साल में, एक साल की बात कर रहा है। सीमा अर्न्स इतना रुपए, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड एक साल में। अर्निंग कितनी है, इनकम कितनी है? सीमा की इनकम है बच्चों one lakh fifty thousand, one lakh fifty thousand Seema कमा रही हैं। बचा कितनी रही हैं, सेविंग कितनी है, सेविंग है बच्चों फिफ्टी थाउजेंड की। इतना रुपए सीमा बचा रही हैं, इतना पैसे कमा रही हैं वन लाख फिफ्टी थाउजेंड एक साल में।
एक लाख रुपए उनके खर्च हो जाते हैं, कहीं ना कहीं खर्चा वर्चा हो जाता है ना, कहीं खाने पीने में, कपड़े खरीदने में, दुनिया भर के खर्चे हैं बच्चों। तो एक लाख रुपए सीमा के खर्च हो गए हैं, बचे कितने रुपए हैं, फिफ्टी थाउजेंड रुपए, पचास हजार रुपए सीमा ने बचा लिए हैं। ठीक है, तो सेविंग हो गई फिफ्टी थाउजेंड। तो खर्च जो हो गया उसको हम क्या बोलेंगे बच्चों, स्पेंड या एक्सपेंडिचर भी बोलते हैं, एक्सपेंडिचर। कितने रुपए खर्च कर दिया सीमा ने, एक लाख, एक लाख रुपए खर्च कर दिया, डेढ़ लाख कमाया, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड कमाया, पचास हजार बचा लिया और एक लाख रुपए खर्च कर दिया। सारी बातें लिख दी है यहां पर। आइए क्वेश्चन देखते हैं। A part, money that Seema, find the ratio of, किसका Ratio निकालना है, मनी दैट सीमा अर्न्स, मतलब अर्निंग का, अर्निंग का किसके साथ निकालना है बच्चों, टू के पहले आया था, ऊपर लिख दिया। मनी सी सेव, सेविंग का, अर्निंग का और सेविंग का Ratio निकालना है बच्चों। अर्निंग यहां से, यहां से अर्निंग देख के बताओ कितनी है, कितने रुपए इसकी इनकम या अर्निंग है। अर्निंग है बच्चों वन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, तो यहां पे लिखेंगे वन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज। और सेविंग कितने रुपए बचा रही है, पचास हजार रुपए, तो यहां पे लिख दिया फिफ्टी थाउजेंड। चार जीरो से बच्चों चार जीरो कट गया, फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा fifteen, answer is three ratio one, three ratio one. Clear है ये, बहुत बढ़िया। इसका बी पार्ट देखते हैं बच्चों, बी पार्ट क्या बोल रहा है, money that she saves to the money she spend, मतलब कि टू के पहले क्या लिखा है बच्चों, सेविंग, सेविंग, और टू के बाद, बाद क्या लिखा है, स्पेंड, स्पेंड मतलब एक्सपेंडिचर, स्पेंड लिख दो या एक्सपेंडिचर लिख दो, बात एक ही है। एक्सपेंडिचर का भी मतलब क्या, खर्चा, कितना खर्चा हो गया। तो सेविंग कितना किया है बच्चों, फिफ्टी थाउजेंड का, तो ऊपर कितना आ जाएगा, फिफ्टी थाउजेंड। स्पेंड खर्च कितना किया है, वन लाख रुपीज, तो नीचे आ जाएगा बच्चों वन लाख रुपीज। चार जीरो से चार जीरो कैंसिल, फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा ten, one ratio two is the correct answer. तो ऐसे क्वेश्चंस आते रहते हैं आपके एग्जाम में, बहुत ही आसान होते हैं। जितनी आसान तरीके से मैं बता रहा हूं इतना ही आसान होता भी है बच्चों। तो मैं चाहता हूं कि ये क्वेश्चन Ratio and Proportion का कोई भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। एक इस टाइप का क्वेश्चन आपका आता है, एक टाइप का और आता है जो अभी तक आया नहीं है हमारे सामने, आएगा अभी, अभी वो भी आएगा, कहीं छुपा हुआ बैठा है। आइए देखते हैं बच्चों next question, question number nine. There are 102 teachers in a school of 3300 students. Find the ratio of number of teachers. पहले नंबर ऑफ टीचर्स लिखा है बच्चों, हम भी लिख दिए number of teachers किसके साथ? टू के बाद क्या है? Number of students, number of students, number of teachers का Ratio निकालना है आपको। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स के साथ कैसे निकालेंगे? सबसे पहले मुझे बताओ देख के इसको कि नंबर ऑफ टीचर्स कितने हैं बच्चों? 102, 102, ओके। और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने हैं? 3300, 3300। अब ये नंबर थोड़ा सा बड़ा हो गया, आसान तो था लिखने में, नंबर थोड़ा सा बड़ा हो गया, तो इसको सिंपलेस्ट फॉर्म बनाना, कट करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है बच्चों के लिए। आइए देखते हैं कि इसको कट कर, कैसे करें। पहले आप टू से कट करो। मुझे कैसे पता कि ये दोनों टू की टेबल में आते हैं? बच्चों नंबर कितना भी बड़ा हो, अगर उसका लास्ट डिजिट सबसे लास्ट में उस नंबर के जीरो, टू, फोर, सिक्स और एट आता है तो नंबर दो से टू से जरूर डिविजिबल होता है। ठीक है, मतलब कोई भी नंबर हो कितना भी बड़ा, कितना भी बड़ा, five six seven eight nine two four six nine, last में अगर लास्ट में बच्चों क्या क्या जीरो टू सिक्स फोर एट ये आ रहा है लास्ट में, तो वो नंबर टू की टेबल में आना ही आना है, टू से डिविजिबल उसको होना ही होना है। और ऐसे नंबर्स को हम क्या बोलते हैं बच्चों? इवन नंबर्स। ठीक है, इवन नंबर्स। तो आइए देखते हैं कि आ, इनको टू से कट कैसे करेंगे, है ना। टू फाइव जा टेन और टू वन जा टू, इसको टू से टू वन जा टू, क्योंकि टू टू जा कितना हो जाएगा फोर, यहां पर क्या लिखा हुआ है थ्री, तो टू वन जा टू, वन बचा है, वन के इसके सामने मान लो तो ये थर्टीन हो गया बच्चों, टू सिक्स जा ट्वेल्व, फिर वन बच गया, वन के इसके सामने मान लो टेन बन जाएगा, टू फाइव जा टेन और जीरो, ऊपर फिफ्टी वन है और नीचे इतना है वन सिक्स फाइव जीरो। ये किसकी टेबल में आएगा? टू में तो आएगा नहीं क्योंकि इसके लास्ट में वन आ रहा है, टू में तो आएगा नहीं, क्या थ्री में आएगा? आइए चेक करते हैं। फाइव प्लस वन कितना होता है? सिक्स। क्या थ्री की टेबल में सिक्स आता है? बिल्कुल आता है। इन तीनों को ऐड करो, चारों को, six plus one seven, seven plus five twelve, twelve plus zero twelve. क्या थ्री की टेबल में ट्वेल्व आता है? बिल्कुल आता है। तो दोनों थ्री से डिविजिबल होंगे। आइए देखते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। कैसे? थ्री वन जा थ्री, फाइव है, टू बच गया, टू को एक मिनट बच्चों, क्या बता रहा था मैं, कैसे सेवनटीन आया थ्री से कट करने के बाद। तो मैं बता रहा था कि थ्री वन जा थ्री हो गया, लेकिन ये कितना है फाइव, तो कितना बच गया टू, टू के इसके सामने इमेजिन करो ट्वेंटी वन हो गया, तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। थ्री से इसको कट करते हैं, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, लेकिन ये कितना लिखा है सिक्सटीन, सिक्सटीन में वन बच गया क्योंकि फिफ्टीन ही हुआ था, वन इसको दे दो फाइव को, ये कितना हो जाएगा फिफ्टीन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और ये जीरो कॉपी कर दो, जीरो यहां पर कॉपी कर दिया।
तो ये 17 आ गया और ये 550 आ गया। क्या 17 और 550 किसी की टेबल में आते हैं? नहीं आते हैं बच्चों। तो इसका यही आंसर हो गया 17 Ratio 550। क्या यहां तक किसी बच्चे को डाउट? तो बच्चों यहां तक आपको कोई डाउट नहीं होगा, ठीक है। तो ये आंसर हो गया अपना 17 Ratio 550, क्योंकि 17 और 550 किसी की भी टेबल में नहीं आते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 में बोल रहा है in a college out of 4320 students, मतलब एक कॉलेज में कितने स्टूडेंट्स हैं बच्चों? 4320 स्टूडेंट्स हैं, कुल मिला के इतने बच्चे हैं। इतने में से कितनी गर्ल्स हैं बच्चों? 2300 गर्ल्स हैं, इतनी गर्ल्स हैं। तो बॉयज कितने हो जाएंगे, क्या आप बता सकते हैं बॉयज कितने हो जाएंगे? तो कुल मिला के इतने बच्चे हैं, इतने में से इतनी लड़कियां हैं, तो जो बचेंगे वो लड़के हो जाएंगे। मतलब इसमें से लड़कियों को माइनस कर दो तो ये जो बच रहा है बच्चों 2020, इतने बॉयज हो जाएंगे। आ रही बात समझ में? मतलब इसको और इसको ऐड करोगे तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट आ रहे होंगे। देखो 0 0 0 हो गया, 0 और 2 2 हो गया, 3 और 0 3 हो गया, 2 और 2 4 हो गया। तो ये बात समझ में आई कि इतने लड़के कहां से आ गए। कुल मिला के इतने बच्चे इतनी लड़कियां, तो इसको इसमें से, इसमें से इसको, इन दोनों को मतलब डिफरेंस निकालो, माइनस करो तो बॉयज आ जाएंगे। क्लियर है? इतना माइनस करके अगर आपने इतना काम कर लिया है तो बाकी के क्वेश्चंस आराम से हो जाएंगे। पहले में क्या पूछ रहा है, गर्ल का और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट का Ratio, तो इसको ऊपर इसको नीचे लिखो, काटी पीटी करो, आ जाएगा। दूसरे में क्या पूछ रहा है, बॉयज का नंबर ऑफ गर्ल्स से, मतलब कि इसको ऊपर लिखो इसको नीचे लिखो, काटी पीटी करो, आ जाएगा। तीसरे में क्या पूछ रहा है बच्चों, बॉयज का टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट से, तो बॉयज को तीसरा वाला मैं बता दे रहा हूं, बॉयज को ऊपर लिखोगे और टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को नीचे लिखोगे बच्चों, और इसको काट पीट के आंसर आ जाएगा। कैसे काटेंगे पीटेंगे, 0 से 0 काट दो, अब क्या बच गया 202, नीचे क्या बच गया 4322 से काट दो, 1012 से काट दो, इतना आ गया। काटने आता है ना आपको, जिसको नहीं आएगा डिवाइड कर लेगा। अब क्या होगा बच्चों, अब ये किससे कटेगा, फिर से 2 से काट दो, फिर से 2 से काट दो, अब ये किससे कटेगा, अब ये किसी से भी नहीं कटेगा। क्लियर हुआ? तो ऐसे करके आपका आंसर आ जाएगा। कर लोगे, ये आपके लिए होमवर्क हो गया। इतना मैंने हिंट दे दिया, यहीं से सारा आंसर आ जाएगा आपका। क्लियर है ये? अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। अगले क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, out of 1800 students in a school, कितने बच्चे हैं total, total number of students कितने हैं 1800।
750 ऑप्टेड फॉर बास्केटबॉल, ऐसा क्वेश्चन हमने एक स्टार्टिंग में किया था आज। बास्केटबॉल कितने बच्चे ले रहे हैं, इसमें से साढ़े सात सौ बच्चे बास्केटबॉल खेलना पसंद करते हैं। 800 ऑप्टेड फॉर क्रिकेट, 800 बच्चे ऐसे हैं जो क्रिकेट खेलना पसंद करते हैं। क्या खेलना पसंद करते हैं बच्चों? क्रिकेट खेलेंगे 800 बच्चे। और जितने बच गए रिमेनिंग वो टेबल टेनिस खेलेंगे, इसको मैं टीटी लिख देता हूं। तो कितने बच गए ये कैसे निकालेंगे? इन दोनों को जोड़ लो, ऐड कर लो, कितना आ जाएगा? इन दोनों को ऐड करने पर बच्चों 1550 आ जाएगा। मतलब 1550 बच्चे ऐसे हैं जो या तो बास्केटबॉल खेल रहे हैं या तो क्रिकेट खेल रहे हैं। और कुल मिला के कितने बच्चे हैं? इतने बच्चे। तो इसमें से इसको माइनस करोगे तो कौन आ जाएगा? टीटी, टेबल टेनिस वाले। तो 1800 में से बच्चों 1550 को माइनस कर दो तो ये जो 250 आ रहा है ये इतने बच्चे क्या खेल रहे होंगे? Table tennis. मतलब कुल मिला के इसको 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 मिला दो तो कुल कितने बच्चे हो जाएंगे? 1800। क्लियर हुई बात? आइए अब हम क्वेश्चन करते हैं। अब हम क्वेश्चन करते हैं, ध्यान से सुनिए। ए पार्ट, ए पार्ट में क्या बोल रहा है आपसे? The number of students who opted for basketball का किसके साथ पूछ रहा है? टेबल टेनिस के साथ। बच्चों बास्केटबॉल का किसके साथ पूछ रहा है? टेबल टेनिस के साथ। बास्केटबॉल देख के बताओ कितने बच्चे हैं? 750। टेबल टेनिस वाले कितने हैं? 250। इनको कैंसिल करो, 5 से 5 से 5 1 जा 5, 5 3 जा 15, आंसर इज 3 Ratio 1। इसका बी पार्ट देखेंगे। कट करना आता है ना? 4-5 में मैंने एकदम सिंप्लीफाई करके बता दिया, आपको कट करना आना ही चाहिए। नहीं आता तो मुझे कमेंट करके बताना, उसकी मैं अलग से क्लास लूंगा, उसमें मैं बताऊंगा कि कैसे डिवाइड करते हैं, कैसे कट करते हैं। बी पार्ट में बच्चों क्या है? Number of student who opted for cricket to the number of students opting for basketball. Cricket और बास्केटबॉल की बात हो रही है यहां पर, क्रिकेट और बास्केटबॉल की। बताओ ऊपर क्या आएगा, बताओ ऊपर क्या आएगा? क्रिकेट कितने बच्चे खेल रहे हैं? 800। अरे देख लो ना यहाँ पे क्रिकेट कितने खेल रहे हैं? 800। बास्केटबॉल कितने खेल रहे हैं? 750। अब यहाँ काटिम कूटा करना है, 0 से 0 कट गया तो क्या बचा? 80 अपॉन 75। अब ये दोनों बच्चों 5 की टेबल में आते ही आते हैं। क्यों आते हैं? क्योंकि इसके लास्ट में 0 और इसके लास्ट में 5 लिखा है। 5 से इसको कट करेंगे तो कितना आ जाएगा? 16, और 5 से इसको कट करेंगे तो कितना आ जाएगा? 15। ऐसा कोई भी टेबल नहीं है जिसमें 16 और 15 एक साथ आते हों, तो आंसर हो जाएगा 16 Ratio 15। इसका सी पार्ट आप खुद करेंगे, आ रही बात समझ में? क्या पूछ रहा है? Number of student who opted for basketball. Basketball का मतलब ये ऊपर हो जाएगा, ये ऊपर हो जाएगा, लास्ट वाले पार्ट में नीचे क्या आएगा? टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट, मतलब 1800 नीचे आ जाएगा। इसको सॉल्व करोगे और आपका आंसर आ जाएगा। कर लेंगे आप, ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, twelve, twelve question, very important question, बहुत बार एग्जाम में आपके आ रखा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। आइए देखते हैं बच्चों, इसमें डाउट भी होता है बच्चों को। बोल रहा है cost of a dozen pens is 180, मतलब एक डजन में, एक दर्जन में कितने पेन होती हैं बच्चों? एक सौ, अ, बारह। तो 12 पेन कितने रुपए में मिल रहा है? 180 रुपए में। Price of 12 pens, price of 12 pen, 12 pen आपको कितने में मिल रहा है बच्चों? 180 रुपए में। एक पेन कितने में मिल जाएगा फिर? अगर 12 पेन 180 में मिल रहा है तो एक पेन कितने में मिल जाएगा? नहीं पता, आओ मैं कुछ सिखाता हूं आपको। अगर 5 चॉकलेट 30 रुपए की मिल रही है, आपको एक चॉकलेट चाहिए तो कितने रुपए की मिलेगी? क्या ये पता है? अगर ये नहीं पता तो चॉकलेट खाना बेकार है, फिर फिर तो चॉकलेट खाना बेकार हो गया। मेरी बात सुनिए, अगर ज्यादा का दिया है और एक का पूछ रहा है, अभी मैं थोड़ी देर पहले क्या बताया था, ये नियम सीख लो, जिंदगी भर काम आएगा जो बताने जा रहा हूं। अगर एक चॉकलेट, मेरी बात ध्यान से सुनो, चॉकलेट की जगह पेन ले लो या कुछ और ले लो, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। एक पेंसिल बच्चों, एक पेंसिल अगर 8 रुपए की है, पेंसिल एक 8 रुपीज की है एक पेंसिल, तो 5 पेंसिल कितने की हो जाएगी? ये दोनों क्वेश्चन अगर आप समझ गए तो दुनिया में बहुत सारा कोई भी ऐसे घुमा के क्वेश्चन आपसे पूछ ले, हो ही नहीं सकता कि आप ना कर पाओ। लेकिन ये दोनों समझो, कैसे समझेंगे? यहां पर एक का पता है और ज्यादा का पूछ रहा है, यहां पर एक का पता है, एक पेंसिल का पता है, ज्यादा पेंसिल का पूछ रहा है, एक का पता है, ज्यादा का पूछ रहा है, यहां उसका उल्टा हो रहा है, ज्यादा का पता है, एक का पूछ रहा है। तो जब भी बच्चों आपको एक का पता हो, ज्यादा का पूछ रहा हो, तो आप क्या करेंगे? मल्टीप्लाई। जब भी बच्चों आपको ज्यादा का पता है, एक का पूछ रहा है, तब आप क्या करेंगे? डिवाइड करेंगे। आइए देखते हैं कैसे। एक का पता है, ज्यादा का पूछ रहा है, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। एट फाइव जा कितना? 40। ज्यादा का पता है, 5 का पता है, डिवाइड करना, तो ये जाके नीचे डिवाइड हो जाएगा थर्टी अपॉन फाइव, मतलब एक चॉकलेट आ रही होगी 6 रुपीज में। आ जाओ अपने क्वेश्चन की तरफ, ये आपको नोट करना है, इसका स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। ले लिया, ठीक है, बहुत बढ़िया।
बारह पेन एक सौ अस्सी रुपए में है, तो एक पेन ज्यादा का दिया है, एक का पूछ रहा है तो डिवाइड, तो ये 12 इसके नीचे जाएगा और डिवाइड हो जाएगा। इसको कट करेंगे बच्चों तो कितना आ रहा होगा, 15। कैसे, आओ मैं कट करके दिखा दूं। सिक्स टू जा ट्वेल्व, सिक्स थ्री जा एटीन, एक जीरो था एक जीरो लगा दिया, टू की टेबल में फिफ्टीन, टू वन जा टू, टू फिफ्टीन जा थर्टी, तो फिफ्टीन आ गया एक पेन का। एक पेन का प्राइस कितना आ गया बच्चों, फिफ्टीन। आगे बढ़ते हैं, cost of eight balls fifty six, eight balls कितने में मिल रही हैं भाई, फिफ्टी सिक्स में, तो वन बॉल कितने में मिलेगी, ज्यादा का दिया है, एक का पूछ रहा है, अच्छा डिवाइड करना है, ये आके यहां डिवाइड हो जाएगा, एट वन जा एट, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, रुपीज सेवन। क्लियर है इतना? एक पेन आपको पंद्रह रुपए में मिल रही है, एक बॉल आपको सेवन रुपए में मिल रही है, ठीक है ना। क्या पूछ रहा है, find the ratio of cost of a pen to the cost of a ball pen. अच्छा बॉल नहीं है, बॉल पेन है, बॉल पेन है बच्चों, बॉल नहीं है। <laughs> ठीक है, बोल रहा है एक पेन और एक बॉल पेन का रेशियो निकालो। अरे निकल तो गया, पेन का और एक बॉल पेन का, तो एक पेन कितने में आई थी बच्चों, पंद्रह रुपए में। एक बॉल पेन कितने में आई थी बच्चों, सात रुपए में। क्या ये कोई टेबल है जिसमें दोनों आते हैं? नहीं है। तो answer is fifteen is to seven. Answer is बच्चों fifteen is to seven, fifteen is to seven जो है वो आपका क्या हो गया, आंसर हो गया। क्लियर हो गया या कोई डाउट है इसमें? नहीं है, ठीक है ना। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। और बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ बच्चों। दो तीन क्वेश्चन और हैं, बस ऐसे ही आप साथ देते रहें तो होता रहेगा। क्या है, consider the statement the ratio of breadth and length of a hall is two ratio five. एक हॉल है बच्चों, रेक्टेंगुलर है ये, और ये होता है लेंथ और ये होती है ब्रेथ। लेंथ और ब्रेथ का, ब्रेथ और लेंथ का दिया है, पहले ब्रेथ लिखा है और फिर लेंथ लिखा है। तो ब्रेथ और लेंथ का रेशियो जो है बच्चों वो टू रेशियो फाइव है। क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं, पहले ब्रेथ लिखा है, ब्रेथ ऊपर लिख दिया, लेंथ बाद में लिख दिया, पहले टू लिखा है, टू ऊपर और फाइव बाद में। कंप्लीट द फॉलोइंग, ये सब कंप्लीट करना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये तो पहले से ही कंप्लीटेड है, कोई दिक्कत नहीं है। 25 से 50 बन गया, 25 से 50 कब बनता है, जब हम 2 से मल्टीप्लाई करते हैं 25 में, ठीक है।
या यहां से समझ लो कि लेंथ जो है, लेंथ वो कितना बन गया है बच्चों, 50 बन गया है। तो ऊपर क्या आएगा, 5 10 जा 50 होता है, तो 2 10 जा कितना हो जाएगा 20। तो यहां पे कितना भर दोगे आप, 20। कोई डाउट? यहां से भी कर सकते हो, 15 2 जा 50 तो 10 2 जा कितना 20। यहां से भी कर सकते हैं कि 20 को 2 से मल्टीप्लाई किया, 20 2 जा कितना होता है 40, तो यहां पर 52 जा कितना होता है बच्चों, 50 में जब 2 का मल्टीप्लाई करेंगे 100। बहुत आसान है, कर लेंगे आप। अगला क्वेश्चन देखते हैं 14, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आइए देखते हैं। 20 पेन है, शीला और संगीता को देना है थ्री इस टू टू में, कोई दिक्कत नहीं है, 20 पेन है। जब भी ऐसा क्वेश्चन, ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आता है, 100% आता है। अगर ये चैप्टर आपके एग्जाम में आ रहा है तो हो ही नहीं सकता कि ये क्वेश्चन ना आए। यही क्वेश्चन नहीं, इसके जैसा, इसी के जैसा। आइए सीखते हैं। पहले हम बांट देते हैं शीला को, शीला को नहीं पेन को बांटेंगे, शीला को, ठीक है। तो शीला को कितनी पेन मिल रही हैं, नंबर ऑफ पेन्स, पूरा बढ़िया से लिखते हैं ना इसको, number of pens Sheila get. Sheila को कितनी पेन्स मिल रही हैं, पहले शीला लिखा है फिर संगीता लिखा है, पहले शीला लिखा है बच्चों फिर संगीता लिखा है। तो पहले 3 लिखा है फिर 2 लिखा है, मतलब ये जो 3 है वो शीला वाला है और ये जो 2 है वो संगीता वाला है। ऐसा समझ रहे हैं, जो पहले लिखा है पहले, जो बाद में लिखा है बाद में। चलो किसका हम निकाल रहे हैं, पहले वाले का, शीला का निकाल रहे हैं बच्चों। शीला का कैसे निकालेंगे, पहले 3 लिखा है तो पहले 3 लिख दिया, रेशियो में पहले 3 लिखा है, हम इसका निकाल रहे हैं तो इसका वाला पार्ट ऊपर लिखेंगे। टोटल 3 प्लस 2, टोटल 3 प्लस 2 कितना, 5। जो टोटल है वो नीचे लिखेंगे और जो आइटम है, आइटम में क्या है, पेन, 20 पेन है तो 20 यहां लिखेंगे, मल्टीप्लाई। ऐसे ही अगर मैं आपको सिखाऊं number of pens Sangeeta get, Sangeeta को कितनी पेन्स मिली, संगीता, संगीता का पार्ट क्या है बच्चों, 2, तो 2 यहां लिखेंगे। संगीता का पार्ट, जो जिसका पार्ट है वो ऊपर, नीचे आएगा टोटल 3 प्लस 2 5, और यहां आएंगे टोटल नंबर ऑफ आइटम्स, तो यहां पर 20। इन दोनों को सॉल्व करेंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। कैसे, 5 वन जा 5, 5 फोर जा 20, 3 फोर जा 12, 5 वन जा 5, 5 फोर जा 20, ये भी ऊपर है, ये भी ऊपर है, 3 फोर जा 12, तो 12 पेन्स किसको मिल गई बच्चों, शीला को मिल गई। संगीता को कितनी मिलेंगी, फाइव वन जा फाइव, फाइव फोर जा ट्वेंटी एंड टू फोर जा एट पेन्स किसको मिल चुकी हैं? संगीता को मिल चुकी हैं। कोई डाउट? और देखो इन दोनों को ऐड करो ट्वेल्व और एट को, तो अपना आंसर चेक करने का तरीका बता रहा हूं। ट्वेल्व और एट को ऐड करो ट्वेंटी, हमारे पास भी कितनी पेन्स थी? ट्वेंटी, बांट दिया ना, ट्वेल्व इसे दे दिया, एट इसे, इन दोनों का Ratio निकाल के चेक करते हैं, ट्वेल्व का और एट का। फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर टू जा एट, थ्री Ratio टू, क्वेश्चन में भी कितना दिया है? थ्री Ratio टू, मतलब आंसर बिल्कुल सही है बच्चों। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फिफ्टींथ क्वेश्चन। ये मम्मी है, ये मम्मी है बच्चों, वन टू डिवाइड, मम्मी के पास है रुपीज थर्टी सिक्स, उनकी दो बिटियां हैं, एक हैं श्रेया दीदी और एक कौन सी दीदी हैं? भूमिका दीदी हैं। भूमिका दीदी, भूमिका दीदी इतनी छोटी छोटी दीदी हैं, श्रेया दीदी हैं, भूमिका दीदी हैं, इनको चाहिए thirty six rupees. In the ratio of their ages, जैसा उनका एज का Ratio है उसी हिसाब से पैसे मिलेंगे। ये क्या नया ड्रामा हो गया, मतलब जो छोटा है उसको कम पैसे मिलेंगे, जो बड़ा है उसको ज्यादा, है ना, ये तो गलत बात है। If the age of Shreya is fifteen years and age of Bhumika is twelve years, पहले Ratio निकालते हैं, Ratio ऑफ एज। तो पहले किसका नाम लिखा है? पहले श्रेया का नाम लिखा है, श्रेया लिख लो, श्रेयाज एज, और किसके साथ निकालना है? भूमिका। इन दोनों बहनों की लड़ाई कराते हैं, है ना, बहनों बहनों में लड़ाई तो होती है। श्रेया, श्रेया की एज कितनी है बच्चों? फिफ्टीन, तो ऊपर फिफ्टीन आ गया। भूमिका की एज कितनी है? ट्वेल्व, नीचे ट्वेल्व आ गया। दोनों किसकी टेबल में आएंगे? थ्री फाइव जा थ्री फोर जा फाइव इज टू फोर, मतलब जो रुपए पैसे बटेंगे, ये थर्टी सिक्स रुपीज जो बटेंगे वो कौन से Ratio में बटेंगे बच्चों? फाइव Ratio फोर में। तो आओ पैसे बांटते हैं, पहले हम बताते हैं, श्रेया की बारी लगाते हैं। श्रेयाज, श्रेया को कितने पैसे मिले? मनी गॉट श्रेया, कितने पैसे मिल रहे हैं बच्चों? श्रेया ऊपर है, ऊपर वाला हिस्सा कितना है? फाइव, तो श्रेया का हिस्सा या फाइव, टोटल कितने हिस्से हैं? फाइव प्लस फोर नाइन, तो नीचे टोटल हिस्सा, टोटल नंबर ऑफ आइटम, मतलब टोटल कितना रुपीज है? थर्टी सिक्स, यहां पर थर्टी सिक्स बच्चों, नाइन वन जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, फाइव फोर जा ट्वेंटी, तो बीस रुपए मिल, मिल चुके हैं किसको? श्रेया को। टोटल कितने रुपए थे? थर्टी सिक्स, बचे कितने? सोलह रुपए बचे हैं। तो ये तो सोलह, ये तो बीस रुपए पाई है ना, इसको सोलह क्यों कर रहे हैं? बीस रुपए मिल गए इसको, तो ये ऐसे रो रही है, ये ऐसे रो रही है बच्चों, तो इसको कितने रुपए मिल रहे होंगे? सोलह रुपए। कैसे? या तो आप पूरे में से बीस इसको दे दिया तो सोलह बचे उसको दे दिया, ऐसे कर लो, या तो इसी मेथड से निकालना चाहो, मनी गॉट, क्या नाम है उसका, भूमिका जो रो रही है, भूमिका, अब भूमिका का हिस्सा कितना था यहाँ पे बच्चों, फोर, क्योंकि भूमिका नीचे है और नीचे वाला बाद में आता है, four upon total five plus four nine into total रुपए कितने थे थर्टी सिक्स, नाइन वन जा नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, फोर इंटू फोर कितना रुपए मिल रहे हैं बच्चों, सोलह रुपए। दोनों मेथड से बता दिया, कैसे भी कर लो आप एग्जाम में, माइनस करके भी सही है और ऐसे भी सही है। आइए देखते हैं अपना लास्ट क्वेश्चन। तो लास्ट क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, इसमें मैं कोई भी हिंट भी नहीं दूंगा, आप लोग भी देखो आपको कितना समझ में आया, नहीं आएगा तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, मैं तो हूं ही, मैं तो बताऊंगा ही। ठीक है बच्चों, मैं चाहता हूं इसको एक बार आप ट्राई करें और देखिए कि आप कितना सोच पा रहे हैं इस क्वेश्चन में, कितना समझ पा रहे हैं। ये क्वेश्चन बच्चों इंपॉर्टेंट भी है। ठीक है, तो आई होप आज की क्लास आपको बहुत अच्छी लगी होगी और एक ही क्लास में हमने पूरा का पूरा एक्सरसाइज वन कंप्लीट किया है Ratio and Proportion का बच्चों। और इसको बढ़िया प्रैक्टिस करो और प्रैक्टिस करके दो घंटे के बाद मुझे जहां पर भी आप ज्वाइन हो, चाहे व्हाट्सएप हो चाहे टेलीग्राम हो, अगर टेलीग्राम की आईडी चाहिए तो ये है, जहां पर भी आप ज्वाइन हो बच्चों वहां पर आप क्या करो, जल्दी से होमवर्क सेंड कर दो, मैं उसको चेक करूंगा, देखता हूं कि बच्चों को कितना समझ में आया है ना बच्चों। अगर आज की क्लास अच्छी लगी हो, आपको सारी बातें समझ में आई हो, Ratio Proportion में कुछ नया सीखने को मिला हो बच्चों, तो वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना प्यारा सा कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और तब तक अपना आप ख्याल रखिए और पढ़ाई करते रहिए। ओके बच्चों, गुड बाय।